Hello my dear students, welcome to the IMB education. आज की इस वीडियो में हम कर रहे हैं class 11th biology का chapter number 8 cell the unit of life के NEET प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन। आपको बता दूं कि हम यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन करने वाले हैं वो ईयर वाइज डिस्कस करेंगे और डिटेल में डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा जो भी क्वेश्चन अगर वो ncert में से आया हुआ है तो मैं आपको ncert का पेज नंबर भी मेंशन करूंगा। जो 2021 वाली एडिशन वाली ncert थी उसके अकॉर्डिंग आपको मैं पेज नंबर भी बताऊंगा कि ncert में से ही ये क्वेश्चन आया हुआ है, इस पेज नंबर पे इसका आंसर आपको मिल जाएगा। क्लियर है? और रिसेंट ईयर तक हम इस सारे क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक एक करके। सबसे पहले बात करेंगे NEET 2013 से स्टार्ट करते हैं। NEET 2013 में हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आया हुआ है। बट इससे पहले मैं थोड़ा सा एक चीज़ और भी बता दूं कि हमारी सारी सीरीज कंप्लीट की जाएगी Biology की, जहां पे हम सेम टाइप के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे class 12th और 11th दोनों के। और इससे पहले वाले चैप्टर हमने कंप्लीट भी करवा चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखे तो आपको आई बटन में प्लेलिस्ट का link मिल जाएगा या फिर आप चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट सेक्शन चेक कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। The Golgi complex play a major role in, यानी जो गोल्गी कॉम्प्लेक्स होता है वो किस में एक मेजर रोल प्ले करता है। ऑप्शन दिया गया है as energy transferring organelle, second है in post translational modification of protein and glycosylation of the lipid, C है in trapping the light and transforming it into the chemical energy, and D है in digesting protein and carbohydrate. तो इसका आंसर हमें कहां पे मिलेगा? इसका answer according to NCERT page number 134, 134 पर हमें इसका आंसर मिलेगा। वहां पे जब हम सेकंड पैराग्राफ में देखेंगे लास्ट ही लास्ट में, तो वहां पे क्या लिखा हुआ है कि जो गोल्गी कॉम्प्लेक्स होती है वो क्या करती है, मॉडिफिकेशन करती है, जो कि आपके आर ई आर यानी रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ने जो प्रोटीन बनाया था और जो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ने जो लिपिड बनाया था उसको कन्वर्ट कर देती है किसके अंदर, पैकेजिंग करके ग्लाइकोप्रोटीन एंड ग्लाइकोलिपिड में कन्वर्ट कर देती है। और ये सारा काम किसका होता है, पैकेजिंग वगैरह का गोल्गी कॉम्प्लेक्स का होता है। तो ये क्या हो गया, in post translational modification of protein. Post translational, translational modification क्या हो गया, मतलब जो प्रोटीन बन चुकी है उसके बाद में उसके अंदर मॉडिफिकेशन करना, और जो लिपिड का उसका ग्लाइकोसाइलेशन मतलब उसको ग्लाइकोलिपिड में कन्वर्ट करना। ये सारा काम किसका होता है, आपका गोल्गी कॉम्प्लेक्स का होता है। तो हमारा आंसर क्या आएगा, ऑप्शन बी आएगा। इसके अलावा ये सी ऑप्शन में लिखा है trapping the light energy and transfer, ये किसके अंदर होता है, ये तो क्लोरोप्लास्ट का होता है। डाइजेस्टिंग प्रोटीन एंड कार्बोहाइड्रेट ये किसका काम होता है, लाइसोसोम का होता है। ये भी हमारा लाइसोसोम वाला भी इसी सेम पेज नंबर 134 पर है। ओके, अब आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 2 है, a major site for synthesis of lipid is, यानी जो सिंथेसिस ऑफ लिपिड के लिए मेजर साइट कौन सी है, सिम्प्लास्ट है, न्यूक्लियोप्लाज्म है, आरईआर है या फिर एसईआर है।
तो इसका आंसर हमें कहां पर मिलेगा? इसका आंसर हमें ncert के पेज नंबर 133 पर मिलेगा। कहां पर मिलेगा? ncert के पेज नंबर 133 पर, जहां पे साइड में ये डायग्राम भी बना हुआ है, ये वाला ncert का डायग्राम भी बना हुआ है, तो वहीं पर हमारे पास में इसका आंसर मिलेगा। तो जो आपका रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है, जहां पे राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं, वो क्या सिंथेसाइज करते हैं? प्रोटीन। बट हमसे पूछा क्या है? लिपिड। और लिपिड कौन सिंथेसाइज करता है? जो हमारा स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है वो क्या सिंथेसाइज करता है? हमारा लिपिड सिंथेसाइज करता है। तो ये फुल फॉर्म और शॉर्ट फॉर्म भी आपके याद रखनी है। आर ई आर का मतलब हो गया रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और एस ई आर का मतलब हो गया स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन डी आ जाएगा, लिपिड पूछा है इसलिए। क्लियर हो गया? ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के बारे में। क्वेश्चन नंबर थ्री में बोला गया which one of the following organelle in the figure correctly match with its function, यानी ऑर्गेनल और इसका फंक्शन हमें बताना है। ओके, तो ये वाला जो डायग्राम है वो कहां पर मिलेगा? ncert के पेज नंबर 133 पर, अभी अभी बताया था, यहीं पर आपका ये डायग्राम मिलेगा। फिगर है ncert की 8.5। अब यहाँ पर ये क्या चीज़ है आपके सामने आ जाना चाहिए, या क्या ये गोल्गी ऑपरेचस है जो कि ग्लाइकोलिपिड बनाती है, या क्या ये रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है जो प्रोटीन बनाता है, क्या ये रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है जो ग्लाइकोप्रोटीन बनाता है, या फिर ये गोल्गी अपरेचस है जो प्रोटीन बनाती है। तो सबसे पहली बात तो ये गोल्गी अपरेचस तो बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर आपका ये पूरा क्या है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। ये वाला क्या है आपका S E R smooth endoplasmic reticulum है, और जहां पर राइबोसोम अटैच है वो आपका आर ई आर है। ये तो हमने ncert के डायग्राम में मेंशन है, और ये क्या हमारी न्यूक्लियस है। ओके, अब देखो हमारे पास में दो ऑप्शन रह गए, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है ये। ओके, अब एक चीज इनमें क्या डिफरेंस है, यहाँ पे ग्लाइकोप्रोटीन, अभी अभी इससे पहले वाले जो फर्स्ट क्वेश्चन था वहां पे बात की थी, जो ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड है वो गोल्गी अपरेचस बनाती है, और जो सिंपल प्रोटीन जो बनाकर आगे ट्रांसफर करता है वो होता है किसका काम? रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का। तो हमारे पास में ये प्रोटीन सिंथेसिस वाला जो है वो चीज करती है, तो हमारा आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन बी बनेगा। क्लियर हो गया? ओके, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ हमारा, pigment containing membranous extension in some cyanobacteria are. ये हमसे क्वेश्चन पूछा गया है कि पिगमेंट कंटेनिंग जो मेम्ब्रेन एक्सटेंशन होते हैं सम साइनोबैक्टीरिया में वो क्या होते हैं? क्या वो न्यूमेटोफोर्स होते हैं, क्या वो क्रोमेटोफोर होते हैं, क्या वो हेट्रोसिस्ट होते हैं, या फिर वो बेसल बॉडी होते हैं? ये हमसे पूछा गया है। तो ncert का पेज नंबर जो 129 है, ncert का पेज नंबर 129 में जब हम फर्स्ट पैराग्राफ रीड करते हैं तो वहीं पे एंड में ये साफ साफ लिखा हुआ है, ये वाली जो लाइन है ना, ये वाली जो लाइन वो ncert की कॉपी पेस्ट है, that pigment containing membranous extension in some cyanobacteria are, क्या होते हैं? वो होते हैं क्रोमेटोफोर्स। ये ncert की लाइन ही कॉपी पेस्ट की गई है, तो आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन बी आ जाएगा। क्लियर हो गया? ओके, अब हम बात करते हैं neet 2013 जो कर्नाटका स्टेट के लिए अलग से एग्जाम हुआ था उसमें से आए हुए क्वेश्चन। अब यहाँ पे स्टार्ट होता जाता है कर्नाटका स्टेट वाले क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फाइव है, which of the following type of plastid does not contain store food material, यानी ऐसा कौन सा प्लास्टिड है जहां पे जो है वो फूड स्टोर नहीं होता है। हमसे बोला गया है क्रोमोप्लास्ट, इलियोप्लास्ट, एल्यूरोप्लास्ट और एमाइलोप्लास्ट। तो इसका आंसर कहां पे मिलेगा? इसका आंसर हमें ncert का पेज नंबर जो 135 है, जहां पे माइटोकॉन्ड्रिया वाला सेक्शन कंप्लीट होकर और फिर उसके बाद में जो है वो हमारा प्लास्टिड स्टार्ट होता है।
हम क्रोमोप्लास्ट पढ़ते हैं, क्लोरोप्लास्ट पढ़ते हैं, ल्यूकोप्लास्ट पढ़ते हैं, तो वही सब कुछ है। अब वहां पर देखिए जो ल्यूकोप्लास्ट के तीन पार्ट आते हैं कि वहां पे जो आपका अलग अलग चीजें हैं, ncert अब नहीं पढ़ा रहा मैं, आप क्वेश्चन करवा रहा हूँ। ओके, तो वहां पर देखिए, वहां पर क्या लिखा हुआ है कि यहाँ पर हमसे पूछा गया किसके अंदर स्टोर नहीं होता। अब देखिए इसमें एक टाइप का और भी क्वेश्चन बन सकता है और वो आपको याद रख लेना। ये जो तीनों लिखे ना, इलियोप्लास्ट, एल्यूरोप्लास्ट और एमाइलोप्लास्ट, इनके अंदर फूड स्टोर होता है। हम पढ़ते हैं ना एमाइलोपेक्टिन, एमाइलो, एमाइलो, तो वो एमाइलो का मतलब क्या होता है, स्टार्च होता है, दैट इज मीन कार्बोहाइड्रेट। तो ये जो एमाइलोप्लास्ट है वो किसको स्टोर करता है, ये कार्बोहाइड्रेट को स्टोर करता है। एल्यूरो हमने पढ़ी थी कि जो कोटिलेडन के अंदर जो स्कूटेलम होता है उसके बाद एल्यूरोन लेयर होती है, एल्यूरो एल्यूरो एल्यूरो। तो एल्यूरो का मतलब क्या होता है, प्रोटीन Biology के अंदर। तो यहाँ पर क्या आएगा, प्रोटीन स्टोर करता है, ये कार्बोहाइड्रेट स्टोर करता है। इलियो क्या स्टोर करता है, आपके ऑयल्स एंड फैट स्टोर करता है। ये एज इट इज ncert ने मेंशन कर रखा है। तो अगर ये भी आ जाए तो भी हमें बात करना है। और ये जो क्रोमोप्लास्ट होता है वहां पे क्या होते हैं, आपके अलग अलग टाइप के कलर वाले जो पिगमेंट्स होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं। तो यहाँ पे कोई स्टोर नहीं होता। तो हमारा आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन ए बनेगा। और इनका भी अगर कुछ पूछ लिया जाए तो वो भी ncert में मेंशन है। क्लियर हो गया, ओके। चलिए नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो है वो सिक्स्थ की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, select the alternating given correct identification and function of the organelle A in the diagram. यानी ये ए वाला ये जो डायग्राम है यहाँ पर, ये हमें बताना है। अब देखो ये थोड़ा सा है पूरा ncert से है। अब ये जो डायग्राम उठाया गया है वो एज इट इज 8.2, जो फिगर 8.2 है, क्लियर है, वहां पर ये चीज उठाई गई है जो आपका 128 पर पेज नंबर ncert का 128 फिगर 8.2 है। ये आपका क्या दिखाया गया है, वहां पर यूकैरियोटिक का सेल दिखाया गया है। और यहाँ पर ये ये नाम वहां पर तो नहीं दिया हुआ है, तो फिर ये नाम कहां पर दिया हुआ है, ये नाम आपका पेज नंबर 130 पर दिया हुआ है, जहां पे अलग से पूरा प्लांट सेल दिखाया गया है और एनिमल सेल दिखाया गया है। वहां पे इस टाइप का स्ट्रक्चर अगर आप देखोगे ना, इससे मिलता जुलता, जहां पर इस टाइप का आगे और इस टाइप का अगर वो स्ट्रक्चर आप देखोगे तो ये आपको तो पता ही है, लेकिन फिर भी बता रहा हूँ, ये क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया है। तो ये दो जगह से है, एक तो 128 से ये फिगर उठा ली और ये जो स्ट्रक्चर है वो 130 से उठा लिया ncert में ही। ओके, फिर पूछा क्या इसके अलावा इन्होंने फंक्शन पूछा। अब फंक्शन तो अलग अलग जगह मिलेगा। अब माइटोकॉन्ड्रिया के फंक्शन कहाँ पे मिलेंगे, माइटोकॉन्ड्रिया के फंक्शन मिलेंगे ncert के पेज नंबर 135 पे। अब आगे देखते हैं, देखो बोला गया माइटोकॉन्ड्रिया है, गोल्गी बॉडी है, लाइसोसोम है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। सबसे पहले तो हमारे यहीं से आंसर आ जाता है कि हमारा क्या है, ये माइटोकॉन्ड्रिया, तो आंसर तो आ गया। Produce cellular energy in the form of ATP, ये ncert का पेज नंबर 135 पर भी लिखा हुआ है। तो हमारा आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन ए बन जाएगा। क्लियर हो गया, ओके। चलिए अब हम आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवंथ के बारे में। क्वेश्चन नंबर सेवंथ हमारा, why is capsule advantageous to a bacterium, यानी जो ये कैप्सूल होता है ये बैक्टीरिया के लिए ज्यादा एडवांस क्यों होता है। पहला लिखा है it protect the bacteria from desiccation, it provide it provide means of locomotion, it allow bacteria to hide from the host immune system and it allow the bacteria to attach to the surface. अब देखिए ये जो कैप्सूल वाले के बारे में बात की गई है वो ncert का पेज नंबर 128 है, जहां पे बात की गई है कि जो प्रोकैरियोटिक का एनवेलोप होता है उसके बारे में, सेल एनवेलोप के बारे में बात की गई है। वहां पर दो तीन चीजें बताई गई है।
क्या चीज़ बताई गई है कि मान लो ये हमारा सेल है, क्लियर है। अब सेल में आपको पता है कि यहाँ पर हमारा इनर में क्या होती है, सेल मेम्ब्रेन होती है, ये हमें पता है। फिर उसके बाद में अगर प्रोकैरियोटिक है तो वहाँ पे क्या आ जाती है, सेल वॉल आ जाती है, ओके। और इसके बाहर जो ये सेल वॉल दिखाई दे रही है, इसके बाहर अगर हम देखें तो वहां पर एक स्ट्रक्चर आता है जिसको बोलते हैं ग्लाइकोकैलिक्स। क्या बोलते हैं उसको, ग्लाइकोकैलिक्स। अगर ये काफ़ी हार्ड है, काफ़ी हार्ड है तो उसको बोला जाता है क्या, हमें कैप्सूल बोला जाता है। यानी जो आउटरी आउटर मोस्ट वाली जो होता है, जो सेल वॉल से बाहर एक स्ट्रक्चर होता है, उसको क्या बोला जाता है, ग्लाइकोकैलिक्स। अगर वो काफ़ी थिक एंड टफ है तो उसको बोला जाता है क्या, कैप्सूल बोला जाता है। ये ncert का पेज नंबर 128 पर मेंशन है। तो ये तो हमें पता चल गया कि ये कैप्सूल और बैक्टीरिया ये क्या है, बट इसका जो फंक्शन है वो ncert में मेंशन इतना ही किया कि ये थिक एंड टफ एक कुछ स्ट्रक्चर होता है ग्लाइकोकैलिक्स का, उसको हम कैप्सूल बोलते हैं। अब उसके फंक्शन नहीं बताए गए हैं, तो ये मान सकते हो कि इसका जो आंसर है वो ncert में मेंशन नहीं है और बताने में मुझे कोई तकलीफ नहीं है। It provide the bacteria from the desiccation, it provide means of locomotion, it allow bacteria to hide from the host immune system. यानी और इसके अलावा क्या है, it allow the bacteria to attach to the surface. अब देखिए अटैच टू द सरफेस में तो पिलाई एंड फिम्ब्री जो है वो उससे नेक्स्ट वाले पेज पे लिखे हुए हैं, वो काम करते हैं, बट यहाँ पर इसका काम करता है it allow bacteria to hide from the host immune system, ये आप याद रख सकते हो। तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन सी आ जाएगा, जो ncert में मेंशन नहीं किया गया इसका फंक्शन। ओके, नेक्स्ट हम आगे बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा 8 आ चुका है। आगे वही आ गया, the term glycocalyx is used for. आगे वो ग्लाइकोकैलिक्स मैंने आपको पीछे वाले क्वेश्चन में बताया था। A layer present between the cell wall and membrane of bacteria, cell wall of bacteria, bacteria cell glyco engineer to possess N glycosylated protein या फिर a layer surrounding the cell wall of the bacteria. तो ये तो चीज मेंशन की गई है ncert का पेज नंबर जो हमारे पास में 128 है वहां पर ये चीज मेंशन की गई है। अब वहां पे लास्ट में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर मैंने अभी भी आपको बताया था ये ग्लाइकोकैलिक्स क्या होता है, जो सेल वॉल के बाहर होता है। इन्होंने क्या बोला है पहले ऑप्शन में कि between the cell wall and membrane, ये तो गलत है, सेल वॉल और मेम्ब्रेन के बीच में नहीं होता। सेल वॉल ऑफ बैक्टीरिया को बोलती है, नहीं। Bacteria cell glyco engineer to possess, ऐसा कुछ भी नहीं है। A layer surround the cell wall, yes cell wall को सराउंड करते हुए, मतलब सेल वॉल के बाहर जो बैक्टीरिया के बाहर जो लेयर होती है वो ग्लाइकोकैलिक्स होती है, और अगर ये थिक एंड टफ हो जाए तो वो कैप्सूल बन जाती है। तो आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन डी बन जाएगा। क्लियर हो गया? ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं आगे neet 2014। अब हमारा स्टार्ट होता है neet 2014। ओके, यहाँ पे बोला गया है first the motile bacteria are able to move by, ये सो इसमें थोड़ा सा जो है प्रिंट करते हुए थोड़ा सा मुझसे ये गलतियां हो गई, ये टी एच ई आना था पर ये टी ई आ गया था, तो ये थोड़ी सी प्रिंटिंग मिस्टेक है, तो यहाँ पर ये टी एच ई लिखा हुआ और कुछ नहीं है। तो the motile bacteria are able to move by, तो यहाँ पर ये बोला गया कि जो मोटाइल बैक्टीरिया है वो किसके द्वारा मूव करते हैं, फिम्ब्री के द्वारा, फ्लैजिला के द्वारा, सीलिया के द्वारा या फिर पिलाई के द्वारा। तो मैंने आपको बता दिया जो पिलाई और फिम्ब्री होते हैं ये भी सरफेस स्ट्रक्चर होती है, सेम इसी पेज नंबर पे मेंशन है, बट ये आपका मोटिलिटी के अंदर कोई भी रोल प्ले नहीं करती है। इसमें मेन जो आपका रोल प्ले करता है वो कौन होता है, आपका फ्लैजिला रोल प्ले करता है। ये ncert का पेज नंबर 129 पे एज इट इज डायरेक्ट लिखा हुआ है। तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन बी आ जाएगा, बैक्टीरिया के बारे में बात की गई इसलिए। क्लियर हो गया? ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन के बारे में। क्वेश्चन नंबर टेन है which structure perform the function of mitochondria in bacteria. बहुत ही इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है, प्योर ncert बेस्ड है, पर इसमें बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो गए थे कि ये ncert में नहीं है। तो ध्यान से देखिए, इन्होंने क्या बोला कि which structure perform the function of mitochondria in bacteria, यानी जो माइटोकॉन्ड्रिया यूकैरियोटिक सेल के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया होता है उसका फंक्शन जो होता है वो बैक्टीरिया के अंदर कौन बनाता है, मतलब वो उसको वो काम बैक्टीरिया के अंदर कौन करता है, क्योंकि बैक्टीरिया के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता। ये ncert में पेज नंबर ncert में डायरेक्टली मेंशन है कि ये सेल ऑर्गेनल होता ही नहीं है। ओके, तो क्या वो न्यूक्लियोइड करता है, राइबोसोम करता है, सेल वॉल करता है, या फिर वो मीजोसोम करता है। अब मीजोसोम क्या होता है, मीजोसोम आपका सेल मेम्ब्रेन जो होता है उसकी इनफोल्डिंग्स होती है जो मीजोसोम होती है। अब मीजोसोम जो होता है, ओके, जो मीजोसोम होता है उसके अंदर जो पेज नंबर 129 है वहां पे उसके अलग अलग फंक्शन लिखे हैं कि वो डीएनए रेप्लिकेशन में हेल्प करती है, सेल वॉल फॉर्मेशन में, ये सब कुछ। वहां पे एक चीज और लिखी हुई है कि mesosome help in the respiration. क्या लिखा हुआ है, that mesosome help in the respiration. ये ncert का पेज नंबर 129 पर मेंशन है। क्लियर है। अब यही चीज, ये सेम चीज ncert के पेज नंबर 135 पर मेंशन है that the mitochondria, mitochondria is the site of aerobic respiration. तो माइटोकॉन्ड्रिया में क्या होता है, एरोबिक रेस्पिरेशन के लिए तो माइटोकॉन्ड्रिया होता है, तो रेस्पिरेशन ही माइटोकॉन्ड्रिया करवा रहा है, रेस्पिरेशन में ही हेल्प मीजोसोम कर रही है, तो माइटोकॉन्ड्रिया का काम कौन करेगा, मीजोसोम करेगा, क्योंकि वहां पे माइटोकॉन्ड्रिया है नहीं। तो ये चीज आपको क्लियर हो जानी चाहिए, ncert का पेज नंबर 129, 135 से क्लियर हो जाता है आपका। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 के बारे में। The solid linear cytoskeletal element having a diameter of 6 nanometre and made up of a single type of monomer are known as. तो यहाँ पर हमसे सॉलिड लीनियर साइटोस्केलेटन पूछा है जिसका डायमीटर जो है वो 6 नैनोमीटर है और वो सिंगल टाइप मोनोमर से बनता है। माइक्रोट्यूब्यूल, माइक्रोफिलामेंट, इंटरमीडिएट फिलामेंट या फिर लेमिन्स। तो देखिए जो ncert का पेज नंबर 136 है, ncert का पेज नंबर 136 है, अकॉर्डिंग टू द लेटेस्ट जो ncert थी 2021 वाली जो एडिशन वाली ncert थी उसके अंदर लिखा हुआ था साइटोस्केलेटन के बारे में। अब साइटोस्केलेटन में वहां पे बोला गया था कि आपका प्रोटीनियस फिलामेंटस स्ट्रक्चर होते हैं, जहां पे तीन बोले गए थे कि वो माइक्रोट्यूब्यूल हो सकता है, माइक्रोफिलामेंट, इंटरमीडिएट फिलामेंट होते हैं, ये सारे साइटोस्केलेटन के अंदर आते हैं। बट एज इट इज ये आंसर ncert में नहीं है, जहां पर ये बताया गया हो कि कौन सा सिक्स नैनोमीटर होता है और कौन सा सिंगल मोनोमर से वगैरह से बनता है, ये चीज वहां पर नहीं है। बट आपको बता देता हूं कि इसका आंसर क्या आएगा, माइक्रोफिलामेंट आएगा। जो माइक्रोफिलामेंट होते हैं उसका लगभग डायमीटर सिक्स नैनोमीटर होता है और सिंगल टाइप मोनोमर से बनती है। तो आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन बी बन जाएगा। क्लियर हो गया। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ के बारे में। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है हमारा, the osmotic expansion of a cell kept in the water is chiefly regulated by. इन्होंने बोला है कि अगर हम ऑस्मोटिक एक्सपेंशन हो जाता है अगर किसी सेल में रखते हैं तो किसके द्वारा रेगुलेट किया जाता है, ये हमसे पूछा गया है। माइटोकॉन्ड्रिया के द्वारा, वैक्यूल के द्वारा, प्लास्टिड के द्वारा या फिर राइबोसोम के द्वारा। अब देखो यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर ऐसे आता है क्योंकि ये सारे ऑर्गेनल वगैरह यहीं पर है, बट इसका आंसर कहाँ पर मिलेगा आपको, इसका आंसर मिलेगा class eleventh चैप्टर 11th, इस चैप्टर में नहीं है, एट्थ में, चैप्टर 11th में जो कि ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स में है, वहां पर ncert का पेज नंबर 180 मेंशन है। वहां पर ncert का पेज नंबर 180 में ये चीज मेंशन है, जहां पे ऑस्मोटिक के बारे में बात किया गया कि ऑस्मोसिस क्या होता है, प्लाज्मोलाइसिस क्या होता है। तो वहां पर ये बताया गया है कि अगर हम किसी को सेल को कैप्ट करते हैं वाटर में तो वो जो ऑस्मोटिक एक्सपेंशन होता है वो रेगुलेट किया जाता है विद द किसके द्वारा, आपका वैक्यूल के द्वारा। और आपको पता है कि प्लांट्स के अंदर 90% जो वॉल्यूम होती है वो वैक्यूल से आपका कवर करती है, तो वैक्यूल इस चीज को रेगुलेट भी करता है। तो आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन बी बन जाएगा। क्लियर हो गया, ओके। और ये चीज हमारे यहाँ पर भी मेंशन है, जो ncert का पेज नंबर आपका one thirty three, ए, 134 है, जो 134 है जहाँ पे लाइसोसोम और वैक्यूल ये मेंशन है, तो वहां पर भी थोड़ा सा ये बताया गया कि ये ऑस्मोसिस में हेल्प करता है। ये चीज यहाँ पर भी ncert में भी बताई गई है, हिंट यहाँ पे आ जाता है पर कंप्लीटली आपका वहां से भी आ जाता है, तो दो दो जगह से भी आपका आंसर आ जाता है, मैं फिर बता देता हूँ। ओके भाई, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 13 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 13 हमारा match the column, centriole, chlorophyll, cristae और राइबोसोम। इधर दिया infolding mitochondria, thylakoid, nucleic acid, basal body. Okay, सबसे पहले बात करते हैं सेंट्रियोल के बारे में। सेंट्रियोल क्या है, basal body of cilia and flagella होता है। ये ncert का पेज नंबर 137 पर मेंशन है, आपको बता देता हूं ncert से ही है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्लोरोफिल। क्लोरोफिल किसके अंदर प्रेजेंट होता है, थाइलेकोइड के अंदर प्रेजेंट होता है। थाइलेकोइड के अलग अलग स्टेक बना के ग्राना बनाते हैं, जो स्ट्रोमा में क्लोरोप्लास्ट वाला पूरा स्ट्रक्चर है, ये कहां पर मेंशन है, ncert का पेज नंबर 136 पर मेंशन है, ये पेज नंबर 137 पे। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्रिस्टा के बारे में। अब ये क्रिस्टा क्या होती है, क्रिस्टा आपकी होती है इनफोल्डिंग इन द माइटोकॉन्ड्रिया, और ये ncert का 135 है। जो इनर मेम्ब्रेन होती है वो इनफोल्डिंग बना के क्रिस्टा बनाती है। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं राइबोजाइम। राइबोजाइम कहां पर मेंशन है, class 12th में जो चैप्टर 6 होता है स्टार्ट, वहां पर ये चीज मेंशन है, जहां पे चैप्टर स्टार्ट होता है वहां पर ही भी ये मेंशन है कि ये कहीं कहीं पे जो होता है वो आपका इस टाइप से मेंशन करता है। इसके अलावा जो बायोमोलिक्यूल वाला चैप्टर है वहां पर भी एंजाइम्स में ये चीज मेंशन की गई है। तो दो दो जगह ये चीज मेंशन है, और ये किसका स्ट्रक्चर था, न्यूक्लिक एसिड का होता है। तो आंसर आ जाएगा अब हमारा इसके अकॉर्डिंग। तो ए हमारा फोर्थ के साथ जाना चाहिए, एक यहाँ पर जा रहा है, एक यहाँ पर जा रहा है, बी और सी में नहीं जा रहा है। ओके भैया, बी हमारा सेकंड के साथ जा रहा है, यहाँ पर जा रहा है, यहाँ पर नहीं जा रहा है। ओके, सी हमारा फर्स्ट के साथ यहाँ पर तो जा रहा है और यहाँ पर भी जा रहा है। डी हमारा थर्ड के साथ में यहाँ पर, तो हमारा देखिए यहाँ पर थर्ड के साथ नहीं जा रहा, तो ये हमारा आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन ए बन जाएगा। क्लियर है, प्योरली ncert बेस्ड हमारा आंसर आ जाता है। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं neet 2015 के बारे में। neet 2015 में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारा, मतलब ऐसे तो 14 है और यहाँ पे neet 2015 का क्वेश्चन है। Which of the following structure is not found in the prokaryotic cell? कौन सा ऐसा स्ट्रक्चर है जो कि प्रोकैरियोटिक सेल में नहीं मिलता है? Mesosome, plasma membrane, nuclear envelope और राइबोसोम। वैसे तो आपको अगर पूरा कंप्लीट पढ़ोगे तो ये पूरा कंसेप्ट जो है वो ncert का पेज नंबर 126 पर मेंशन है कि जो आपका न्यूक्लियर एनवेलोप है वो यहाँ पर नहीं मिलता है। और ये एक नहीं, ncert में यहाँ पर ये दो दो बार मेंशन है कि जो प्रोकैरियोटिक होते हैं वहां पर जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है वो प्रेजेंट नहीं होती है, बल्कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन, मीजोसोम और राइबोसोम आपका सब कुछ होता है। तो यहाँ पर आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन सी आ जाएगा। क्लियर हो गया।
ओके, तो आंसर आ गया ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 15 के बारे में। The structure that help some bacteria to attach to the rocks and to the host tissue are, ऐसे कौन से स्ट्रक्चर है जो बैक्टीरिया को रॉक्स या फिर होस्ट टिश्यू के साथ में अटैच होने में हेल्प करते हैं? मीजोसोम, होल्ड फास्ट, राइजोइड या फिर फिम्ब्री। तो ये कहां पर मेंशन है? ncert का पेज नंबर 129 मैंने आपको बताया था कि वहां पे फ्लेजिला वाला आया था, तब मैंने आपको बताया कि वहां पर पिलाई एंड फिम्ब्री भी जो होते हैं वो भी सरफेस स्ट्रक्चर होते हैं जो ये इस टाइप का काम करते हैं, बट ये आपका मोटिलिटी के अंदर कोई भी रोल प्ले नहीं करते हैं। तो पिलाई और फिम्ब्री आपका आंसर आना चाहिए, यहाँ पे फिम्ब्री लिखा है तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हमारा वापस से जो है वो मैच द कॉलम क्वेश्चन आ चुका है, क्वेश्चन नंबर 16 है। Match the column and identify the correct option. Column यहाँ पर ही दिया है thylakoid, crista, cisternae, chromatin. Okay भैया, एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे थाइलेकोइड। इसी टाइप का मैच द कॉलम हमने क्वेश्चन नंबर 13 भी देखा था। तो आपका जो थाइलेकोइड होता है, थाइलेकोइड के अंदर मैंने आपको बताया था कि ये फ्लैट सैक मेम्ब्रेन होते हैं जो ग्रेना बना लेते हैं, स्ट्रोमा के अंदर सब कुछ होते हैं, और ये सारा कुछ मेंशन है थर्ड के साथ चला जाएगा जिसके अंदर क्लोरोफिल आपका प्रेजेंट होता है। ये कहां पर था? पेज नंबर 136 पर मेंशन था। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्रिस्टा, वो तो इससे पहले भी आ चुका है कि इनफोल्डिंग इन द माइटोकॉन्ड्रिया होती है, जो इनर मेम्ब्रेन होती है, कहां पर मेंशन था? 135 पर मेंशन था। नेक्स्ट हम बात करते हैं सिस्टर्नी के बारे में। सिस्टर्नी क्या होती है? आपकी डिस शेप गोल्गी कॉम्प्लेक्स होती है, बिल्कुल सही है। कहां पर मेंशन है? 133 पर मेंशन है एज इट इज. क्रोमेटिन क्या होता है? आपका condense structure of the DNA होता है, बिल्कुल सही है। कहां पर मेंशन है? ncert का पेज नंबर 139। तो सारे के सारे यहीं पर मेंशन है। ओके, तो ए हमारा थर्ड के साथ जाना चाहिए, यहां पर जा रहा है, यहां पर जा रहा है, यहां पर जा रहा है, एक ऑप्शन में नहीं जा रहा है। ओके, बी हमारा फोर्थ के साथ जाना चाहिए, बी हमारा फोर्थ के साथ यहाँ पर नहीं जा रहा है तो ये हट जाएगा, यहाँ पर जा रहा है, यहाँ पर जा रहा है। ओके, सी हमारा फर्स्ट के साथ जाना चाहिए, केवल एक ही ऑप्शन में जा रहा है, दैट इज द डी, और डी हमारा जाना चाहिए सेकंड के साथ में, तो हमारा आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन डी बन जाएगा। क्लियर हो गया? ओके, चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 17 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 17 आ चुका है, the cell organelle with membrane are, ऐसे कौन से सेल ऑर्गेनल होते हैं जहां पे मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है? Endoplasmic reticulum, ribosome, nuclei, lysosome, Golgi complex, mitochondria, nuclei, ribosome, mitochondria, chromosome, ribosome and endoplasmic reticulum. तो ये जहां पर आपका पेज नंबर 126 है, जहां पर पेज नंबर 126 है, जहां पे सेल ऑर्गेनल की बात की गई है कि जो यूकैरियोटिक होते हैं वहां पे अलग अलग टाइप के सेल ऑर्गेनल होते हैं प्रेजेंट, जो प्रोकैरियोटिक होते हैं वहां पे सेल ऑर्गेनल नहीं होते हैं। तो वहीं पे लिखा है कि ribosome is a non membranous, जो राइबोसोम है वो एक नॉन मेम्ब्रेनस सेल ऑर्गेनल होता है जो दोनों में प्रेजेंट होता है, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में। तो इसका मतलब क्या है कि जो राइबोसोम है वहां पर मेम्ब्रेन नहीं होती है। और हमसे पूछा क्या है cell organelle with the membrane. अब देखो राइबोसोम में नहीं होते, ये ऑप्शन हट जाएगा। फिर इसके अलावा राइबोसोम में नहीं होती तो हमारा सी भी हट जाएगा, राइबोसोम में नहीं होती तो हमारा डी भी हट जाएगा, तो हमारा बच क्या जाएगा? Lysosome, Golgi complex and mitochondria बच जाएगा। और ये चीजें भी वहां पर मेंशन है सेम ncert के पेज नंबर 126 पर। क्लियर है? तो आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन बी बन जाएगा। हो गया आपका अच्छे से? ओके, चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 18 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 18 है which of the following are not membrane bound. अभी उसी का उल्टा पूछ लिया, जो कि पहले पूछा था मेम्ब्रेन बाउंड, अब हमसे पूछ लिया non membrane bound. Lysosome, mesosome, vacuole, ribosome. आपका आंसर ये आ जाना चाहिए यहाँ से, सेम ncert का पेज नंबर 126 है, सेम पहले पूछा था। ये चीज ncert का पेज नंबर 136 पर भी मेंशन है, 126 पर भी मेंशन है। तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन डी आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं neet 2015 में जो एग्जाम कैंसिल हुआ गया था उसके क्वेश्चन हम देख रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर 19 आ चुका है हमारा, which one of the following is not an inclusion body found in prokaryotic. तो ये इंक्लूजन बॉडी वाला सब कहां पर मेंशन है ये हमें बताना है। तो देखिए जो ncert का पेज नंबर 129 है ना, वहां पर ये हमारे सामने राइबोसोम के बारे में बात की गई है कि वहां पे कौन सा राइबोसोम प्रेजेंट होता है प्रोकैरियोटिक में, और वहां पर इंक्लूजन बॉडी के पूरा एक पैराग्राफ दिया हुआ है। तो इंक्लूजन बॉडी वाले पैराग्राफ से एक दो बार क्वेश्चन आ चुके हैं। तो आपका देखिए यहाँ पर क्या आएगा, which of the following is not an inclusion body, यानी कौन सी इंक्लूजन बॉडी नहीं है। Glycogen granule, polysome, phosphate granule या फिर साइनोफाइसिन ग्रेन्यूल। ये तीनों के तीनों ऑप्शन ncert में एज इट इज दिए हुए हैं कि ये आपका इंक्लूजन बॉडी के अंदर फॉर्म होते हैं, जो नॉन मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होते हैं, जो आपके आपके जो फूड वगैरह मटेरियल होते हैं वो स्टोर होते हैं। ये चीज़ वहां पर इंक्लूजन बॉडी में साफ साफ तीनों एग्जाम्पल लिखे हुए हैं एज इट इज. जबकि जो पॉलीसोम है वो यहाँ पर ये लिखा गया कि जो आपका आरएनए होता है उसमें बहुत सारे राइबोसोम अटैच हो जाते हैं और वो पॉलीसोम बनाता है, वो इसके ऊपर वाले पैराग्राफ में राइबोसोम वाले में लिखा गया है। तो जो आपका पॉलीसोम है वो आपका इंक्लूजन बॉडी नहीं होता है। तो आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन बी बन जाएगा। क्लियर हो गया। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 20 की बात करते हैं। DNA is not present in, DNA किसमें नहीं मिलेगा, न्यूक्लियस में नहीं मिलेगा, माइटोकॉन्ड्रिया में, क्लोरोप्लास्ट या फिर राइबोसोम। तो राइबोसोम ncert का जो पेज नंबर हमारे सामने आपका 136 है, जहाँ पे राइबोसोम दिया हुआ है कि उसमें दो यूनिट होती है, एक स्मॉल होती है एक लार्ज होती है, सब कुछ दिया हुआ है। वहाँ पे बोला है कि राइबोसोम किससे बनता है, आरएनए से और प्रोटीन वगैरह से मिलकर आपका राइबोसोम बनता है। तो हमसे पूछा डीएनए किसमें नहीं होता है, न्यूक्लियस के अंदर तो होता ही होता है, न्यूक्लियस वाला पूरा पोर्शन दिया हुआ है कहाँ पर 138 पेज पे, जहाँ पे लिखा हुआ है न्यूक्लियस के अंदर तो होगा ही होगा, न्यूक्लियस के अंदर तो डीएनए होना ही होना है। माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी अपना कुछ है, खुद का जो है वो आपका डीएनए होता है, इसलिए इसको सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनल वगैरह भी बोलते हैं। तो ये कहां पर दिया हुआ है 135 पे। क्लोरोप्लास्ट के अंदर भी सेम ncert में मेंशन किया गया है 136 पेज पे। इन सभी में डीएनए मेंशन किया गया बट राइबोसोम में नहीं किया गया, तो आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन डी बन जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं nuclear envelope is derivative of, nuclear envelope किसका डेरिवेटिव है, माइक्रोट्यूबुल का, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का या फिर मेम्ब्रेनस ऑफ गोल्गी कॉम्प्लेक्स का। तो यहाँ पर जो न्यूक्लियर एनवेलप वगैरह ये है आपका कहाँ का, ये आपका रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो होता है उसका डेरिवेटिव होता है। मतलब जो आपका न्यूक्लियर एनवेलप होता है उसकी जो आउटर लेयर होती है वही आपका आगे जाकर क्या बना लेती है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बनाती है, उसके ऊपर राइबोसोम प्रेजेंट होती है, तो वो क्या कहलाएगा, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहलाएगा। अब ये सब कुछ कहाँ पर मेंशन है, जहां पर आपका न्यूक्लियस वाला सेक्शन है, ncert का पेज नंबर 138 जो न्यूक्लियस वाला सेक्शन है वहां पे साइड में न्यूक्लियस का डायग्राम बना हुआ है, उसके साइड में पैराग्राफ में रीड करोगे तो आपको मिल जाएगी ये चीज। क्लियर हो गया। तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन बी आ जाएगा, ऑप्शन बी आ जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 22 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 22 है The structure that are the formed by the stacking of organised flattened membrane sacs in the chloroplast. तो ये चीज़ तो मैंने आपको पहले ही बताई थी कि कुछ फ्लैटेन मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होते हैं जो एक दूसरे के ऊपर रखते हैं और क्लोरोप्लास्ट के अंदर, और वो क्या बनाते हैं, स्ट्रोमा लेमिली बनाते हैं, स्ट्रोमा बनाते हैं, क्रिस्टा बनाते हैं या फिर ग्रेना बनाते हैं। तो ये आपका ncert का पेज नंबर 136 है और ये इन्होंने जो बात की the structure that are formed by the stacking of organised flattened membrane sac, तो ये जो stacking of organised flattened membrane sac है वो है थाइलेकोइड। तो एक दूसरे के ऊपर थाइलेकोइड रखकर जो है वो क्या बनाते हैं, ग्रेना बनाते हैं। और ग्रेने को एक और चीज भी बोलते हैं, इंटरग्रेनल थाइलेकोइड भी बोला जाता है, ये भी आपको याद रखना है। ये कहां पर मेंशन है, ncert के पेज नंबर 136 पे मेंशन है। आंसर क्या आ जाएगा, ग्रेना आ जाएगा। थाइलेकोइड एक के ऊपर एक रख के क्या बनाते हैं, ग्रेना बनाते हैं। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 123 के बारे में। सॉरी, यहाँ पर बोला गया select the correct matching in the following, मतलब करेक्ट हमें बताना है। Rough endoplasmic reticulum synthesis of glycogen, rough endoplasmic oxidation of fatty acid, smooth endoplasmic phospholipid, smooth endoplasmic synthesis of lipid. तो ये कहां पर मेंशन है, ये आपका ncert का पेज नंबर 133 पर मेंशन है कि जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है वो ग्लाइकोजन ही प्रोटीन बनाता है। रफ एंडोप्लाज्मिक फैटी एसिड का कोई ऑक्सीडेशन नहीं करता है, फॉस्फोलिपिड ये आपका स्मूथ नहीं करता है, ये स्मूथ आपका सिंथेसिस ऑफ लिपिड करता है। एज इट इज ncert का पेज नंबर 133 पर मेंशन है। अब देखो आप ये कहोगे कि ये ऑप्शन जो है वो तीन ऑप्शन हमने कहीं नहीं पढ़े ncert में, बट ये तो पढ़ा है ना, तो बस वो लगा हुआ आप ऑप्शन, आपको ये तो आपने 100% पढ़ा है, तो एग्जाम में याद रखना जो आपने 100% पढ़ा है और आपके जिसके ऊपर श्योर हो केवल वही आपको ऑप्शन चूज करना होता है। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 24 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 24 है the chromosome in which centromere is situated close to one end are. ये तो ncert की लाइन कॉपी पेस्ट है। इन्होंने बोला है कि ऐसा कौन सा क्रोमोसोम है जहां पे जो सेंट्रोमियर होता है, जिसको प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन भी बोलते हैं, वो आपका क्लोज टू वन एंड होता है। वो किसके अंदर होता है, टीलोसेंट्रिक, सबमेटासेंट्रिक, मेटासेंट्रिक, एक्रो। ये तो बिल्कुल सेंटर में तो होता है, वो मेटासेंट्रिक होता है, जहां पे दोनों की दोनों जो होती है वो बिल्कुल आपकी क्या होती है, इक्वल आर्म बनाती है। सब मेटासेंट्रिक में क्या होता है, थोड़ा सा जो उससे अवे होता है, सेंटर से थोड़ा सा अवे होता है, तो वहां पे एक शॉर्ट आर्म बनती है और एक लॉन्ग आर्म बनती है। इसके अलावा जो आपका टीलोसेंट्रिक होता है, टीलोसेंट्रिक में क्या होता है, बिल्कुल टर्मिनल में आ जाती है, मतलब बिल्कुल टर्मिनल पे आ जाएगी, मतलब वहां पे आर्म ही होगी और बिल्कुल टर्मिनल पे पोजिशन में होगा। But close to end end जो होता है वो एक्रोसेंट्रिक होता है, जहां पर एक बहुत ही स्मॉल आपकी एंड बनती है, स्मॉल आर्म बनती है और एक बहुत ही लॉन्ग आर्म बनती है। वेरी लॉन्ग आर्म और वेरी शॉर्ट आर्म जो बनती है वो एक्रोसेंट्रिक में बनती है, क्योंकि ये एंड के क्लोज में सिचुएटेड होता है आपका प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन। तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन डी आ जाएगा। सारा कुछ ncert का पेज नंबर 139 पे मेंशन है, डायग्राम वगैरह सारे दिए हुए हैं। क्लियर हो गया आपको? ओके, अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हमारा आ चुका है 25। ये हमारा आ चुका है NEET 2016 फेज 1 के बारे में। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 के बारे में। Which one of the following cell organelle is enclosed by a single membrane, यानी ऐसा कौन सा सेल ऑर्गेनेल है जहां पर केवल सिंगल मेम्ब्रेन होती है? Lysosome, nucleus, mitochondria and chloroplast. तो मैं आपको बता दूं कि हमने पहले भी बताया था कि जो आपकी न्यूक्लियस है वो कहां पर दी हुई है, पेज नंबर 138 में। माइटोकॉन्ड्रिया कहां पे दिया हुआ है, 135 पे, और क्लोरोप्लास्ट आपका कहां दिया है, 136 पे। लाइसोसोम कहां पे दिया है आपका 134 पे।
न्यूक्लियस में बोला गया कि ये डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होता है। माइटोकॉन्ड्रिया में बोला गया ncert में डबल मेम्ब्रेन होता है, outer membrane inner membrane. Chloroplast में भी बोला गया कि ये डबल मेम्ब्रेन होता है। ये चीज ncert में मेंशन है कि ये तो डबल मेम्ब्रेन होते ही होते हैं। तो ये चीज भी आपको इस टाइप से भी आंसर निकालना चाहिए कि अगर कहीं पे डायरेक्ट नहीं दिया हुआ है तो इनडायरेक्ट दिया होगा, यानी इन सभी में डबल मेम्ब्रेन दिया है और हमसे पूछा केवल सिंगल मेम्ब्रेन, तो वो कौन सा हो जाएगा, लाइसोसोम हो जाएगा। क्लियर हो गया, ओके। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 26 की बात करते हैं। Water soluble pigment found in the plant cell vacuolar. कौन से आपके वाटर सोल्यूबल पिगमेंट होते हैं जो प्लांट सेल के वैक्यूल में मिलते हैं? अब ये ncert में कहीं से कहीं तक मेंशन नहीं है। कैरोटिनॉइड, एंथोसाइनिन, जेंथोफिल या फिर क्लोरोफिल, तो आपको याद रख लेना है कौन सा आपका एंथोसाइनिन, आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 27 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 27 है माइटोकॉन्ड्रिया एंड क्लोरोप्लास्ट आर. ये माइटोकॉन्ड्रिया एंड क्लोरोप्लास्ट क्या है? सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनल है। Second, forming by division of pre existing organelle and they contain DNA but lack protein synthesis machinery. अब देखो, अगर आप यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया पढ़ते हो, ncert का पेज नंबर 135 पढ़ते हो, तो वहां पर लिखा हुआ है कि ये आपका फिजन के थ्रू डिवाइड होता है, प्री एग्जिस्टिंग जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है वही डिवाइड होता है और यहाँ पर डीएनए होता है। और ये भी लिखा हुआ है साफ साफ, ये भी लिखा हुआ है ncert का पेज नंबर 135 पे कि यहाँ पर प्रोटीन मशीनरी होती है, मतलब वो सारे कंपोनेंट जो रिक्वायर हैं सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन के लिए, that is also present in the mitochondria. But इन्होंने क्या कहा है कि लेक प्रोटीन सिंथेसिस मशीनरी, वो क्या हो गया, गलत हो गया। तो बी स्टेटमेंट तो हमारी बिल्कुल गलत है। अब सेमी ऑटोनोमस का मतलब होता है जिसके पास में खुद का थोड़ा बहुत डीएनए हो, यानी वो खुद को अपने आप के थोड़ा सा डिवीजन करने के लिए हो। जैसे आपका बैक्टीरिया के अंदर जो होता है तो उसका खुद का डीएनए होता है, वो सेल आपका डिवाइड कर जाता है। अब इसी टाइप से आपका माइटोकॉन्ड्रिया में जो होता है वो खुद फिजन करता है, डिवाइड करता है, तो उसको जो है वो आपका अलग सेल की जरूरत नहीं है और किसी चीज़ की जरूरत नहीं है, वो खुद ही डिवाइड कर लेगा, तो उसको बोलते हैं सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनल हो गया। तो ये सेमी ऑटोनोमस होता है माइटोकॉन्ड्रिया क्लोरोप्लास्ट, जिनके पास में खुद का अपना डीएनए होता है। तो ए तो हो गई हमारी करेक्ट और बी हो गई फॉल्स। तो A is true, B is false, ये होना चाहिए। दोनों करेक्ट नहीं है, दोनों फॉल्स भी नहीं है, बी ट्रू नहीं है बिल्कुल भी, ये तो साफ साफ ncert में मेंशन किया गया है। तो आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन ए बन जाएगा। Semi autonomous as it is NCERT में नहीं लिखा गया है। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 28 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 28 है हमारा microtubule are the constitute of. जो माइक्रोट्यूब्यूल है उससे क्या बनता है, ये किस किस के कंस्टिट्यूट है, मतलब इसमें किस क्या क्या बना सकता है microtubule. Centriole, spindle fibre, chromatin, centrosome, nucleosome, centriole, cilia, flagella, peroxisome या फिर spindle fibre, centriole and cilia. Okay, तो जो न्यूक्लियोसोम होता है वो तो बिल्कुल नहीं बनेगा, ये तो आपको पता होना चाहिए। अब यहां से क्या बन जाता है, तो अगर आप देखोगे ध्यान से, जो सेंट्रियोल वाला पोर्शन है, जो आपका सेंट्रियोल वाला पोर्शन है जहां पे लिखा हुआ है कि सेंट्रियोल जो होता है उसी को हम सेंट्रोसोम भी बोलते हैं। सेंट्रियोल को क्या बोलते हैं, सेंट्रोसोम आपका बनता है आगे। तो ये जो आपका सेंट्रियोल और सेंट्रोसोम है, ये भी यहाँ पर भी लिखा हुआ है, ये ncert का पेज नंबर 137 पर दिया हुआ है और वहां पर लिखा हुआ है कि आपका जो माइक्रोट्यूबुल्स होता है वो मिलकर बनाता है। तो ये वाली चीजें तो आपका माइक्रोट्यूबुल मिलकर बनाएगा।
ये चीज़ क्लियर हो गई। ओके, अब उसी का जो आगे वाला पेज है जो 138 है, वहां पर ये भी लिखा हुआ है कि स्पिंडल फाइबर भी बनेगा। तो स्पिंडल फाइबर यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है। अब यहाँ पर स्पिंडल फाइबर अभी नहीं है, न्यूक्लियोसोम तो बिल्कुल भी नहीं आएगा, मैं आपको बता ही चुका हूँ। ओके, तो स्पिंडल फाइबर कहाँ पर मेंशन है, 138 पर मेंशन है, वहां पर भी लिखा है कि स्पिंडल फाइबर के अंदर माइक्रोट्यूबुल होंगे। उसके बाद में क्या आता है आपका, उसके बाद में आता है आपका क्रोमेटिन। क्रोमेटिन आपका क्या हो गया, जिससे डीएनए बनता है, और वहां पे माइक्रोट्यूब्यूल नहीं होता, वहां पे डीएनए होता है। क्या होता है, डीएनए होता है। और वहां पे सीलिया एंड फ्लैजिला होता ही नहीं होता है। ये उसका पूरा स्ट्रक्चर बनाया गया है कि वहां पे नाइन प्लस टू एरे होता है, माइक्रोट्यूब्यूल इस टाइप से अरेंज होते हैं, वो पूरा स्ट्रक्चर ही बनाया गया है। तो सीलिया के अंदर होता है, क्रोमेटिन के अंदर तो आपका डीएनए वगैरह होती है और आपका प्रोटीन वगैरह होती है। तो हमारा आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन डी बन जाएगा अकॉर्डिंग टू ncert. अब ये पेरोक्सिसोम क्या होता है, पेरोक्सिसोम होती है माइक्रोबॉडीज, जो कि आपका लास्ट ही लास्ट वाले पैराग्राफ में दिया है, वहां पे माइक्रोट्यूबुल का कोई रोल नहीं आता। क्लियर हो गया। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 29 के बारे में। अब आ चुके हैं neet 2016 फेज 2 के अंदर। क्वेश्चन नंबर 29 है सेलेक्ट द मिसमैच। हमें वो चीज बतानी है जो बिल्कुल गलत है, यहाँ पर जो गलत लिखी गई है वो बताना है। ओके, गैस वैक्यूल इन्होंने बोला कि ग्रीन बैक्टीरिया में मिलता है, ये आपका इंक्लूजन बॉडी वाले में मिल जाएगा। जो इंक्लूजन बॉडी वाला मैंने आपको बताया था ना, उसी में लास्ट लाइन में आपको मिल जाएगा, ncert में लिखा हुआ last central vacuole animal cell के अंदर। ये आपको कहाँ पे मिलेगा, ncert का पेज नंबर 129 की एनिमल सेल के अंदर जो आपके वैक्यूल होते हैं वो एब्सेंट होते हैं, और जो लास्ट सेंट्रल वैक्यूल होता है वो प्लांट्स में मिलता है। बट इन्होंने क्या कहा है, तो ये क्या हो गया, गलत हो गया, इन्होंने मिसमैच ही पूछा है। प्रोटिस्ट इन्होंने बोला कि ये यूकैरियोट होते हैं। अब प्रोटिस्ट बोला ना, मतलब प्रोटिस्टा किंगडम, तो प्रोटिस्टा किंगडम तो आपको पता ही है कि यूकैरियोट होते हैं। मिथेनोजन हम पढ़ते हैं आर्ची बैक्टीरिया बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन वाला, वहां पे मिथेनोजन होते हैं, वो प्रोकैरियोटिक के अंदर आते हैं, ये भी सही है। तो हमारा जो लास्ट सेंट्रल वैक्यूल है वो एनिमल सेल नहीं, वो प्लांट सेल होता है, तो ये गलत हो गया, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो थर्टी देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी हमारा a cell organelle containing hydrolytic enzyme, ऐसा कौन सा सेल ऑर्गेनेल जहां पे हाइड्रोलाइटिक एंजाइम प्रेजेंट होती हैं? लाइसोसाइम, माइक्रोसोम, राइबोसोम, मीजोसोम। साफ साफ ncert में मेंशन किया गया कि वहां पर हाइड्रोलाइटिक एंजाइम होते हैं जो एसिडिक पीएच पर भी एक्टिव रहते हैं, और जो आपके मैक्रोमोलिक्यूल होते हैं कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन वगैरह, उनको जो है वो डाइजेस्ट करने में हेल्प करती है। ये सारी चीज मेंशन है, कहां पर मेंशन है, ncert का पेज नंबर 134 पर मेंशन है। ओके, अब आगे देखते हैं सेलेक्ट द रॉन्ग स्टेटमेंट। हमें बताना है कि इनमें से कौन सी रॉन्ग स्टेटमेंट है। Okay, bacteria cell wall is made up of peptidoglycan. Pili and fimbriae are mainly involved in the motility of bacteria. Cyanobacteria lack flagellated cell. Mycoplasma is wall-less organism. तो यहाँ पर देखिए साफ साफ जो है वो ncert का आपका पेज नंबर 129 पे साफ साफ मेंशन है कि जो आपका फ्लैजिला होता है वो मोटिलिटी में रोल प्ले करता है, और मैंने आपको कई बार बताया भी था, वहाँ पे लिखा है पिलाई और फिम्ब्री जो होती है वो सरफेस स्ट्रक्चर होता है, बट उनका मोटिलिटी के अंदर कोई भी रोल नहीं होता है। बट इन्होंने क्या बोला है कि पिलाई और फिम्ब्री जो होती है वो इन्वॉल्व होती है मोटिलिटी में, ये गलत है, वहाँ पे फ्लैजिला आना चाहिए था। तो हमें यही तो बताना था, रॉन्ग स्टेटमेंट क्या हो गई, ऑप्शन बी हो गया। क्लियर हो गया, तो यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा।
ओके, तो अब हम बात करते हैं neet 2017 के क्वेश्चन के बारे में। अब ये क्वेश्चन के फॉर्मेट थोड़ा सा आपको अलग लगेगा, बट ये पहले से मैंने टाइप कर रखे थे और वो अभी रिसेंट में टाइप किए थे इससे पहले वाले, बट हमें मेन क्वेश्चन पे फोकस करना है। क्वेश्चन नंबर वन है neet 2017 का, which of the following component provide sticky character to the bacterial cell, यानी कौन सा ऐसा कंपोनेंट है जो बैक्टीरिया को स्टिकी सरफेस प्रोवाइड करता है? Cell wall, nuclear membrane, plasma membrane और ग्लाइकोकैलिक्स। तो आपको पता है कि अगर बैक्टीरिया की बात करें वहां पे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन तो होती भी नहीं है, ये तो हमारा बिल्कुल ही गलत हो जाएगा। क्लियर है। अब बच गया सेल वॉल, प्लाज्मा मेम्ब्रेन और ग्लाइकोकैलिक्स। इसमें हमने बात की थी कि आउटर मोस्ट कौन सा होता है, सबसे outer most according to NCERT page number 128 अभी बताया था कि इसमें सबसे आउटर मोस्ट होता है ग्लाइकोकैलिक्स, देन होता है सेल वॉल, देन होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। बट आपको ये याद रखना है कि ये एज इट इज ncert में मेंशन नहीं है, बट यहाँ पर इसका जो होगा, जो स्टिकी सरफेस प्रोवाइड करेगा वो होता है हमारा ग्लाइकोकैलिक्स। तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन डी आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं 2017 का ये, Which of the following cell organelle is responsible for extracting energy from the carbohydrate to form ATP? यानी कौन सा सेल ऑर्गेनेल रिस्पॉन्सिबल है एनर्जी को निकालने के लिए कार्बोहाइड्रेट से और फिर एटीपी बनाने के लिए? लाइसोसोम, राइबोसोम, क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया। तो एरोबिक रेस्पिरेशन कौन करता है आपका? माइटोकॉन्ड्रिया करता है। एनर्जी एटीपी के फॉर्म में कौन बनाता है आपका? माइटोकॉन्ड्रिया। तो आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन डी, ncert का पेज नंबर 135। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं neet 2018 के बारे में। neet 2018 से क्वेश्चन नंबर थर्ड है, the Golgi complex participate in, Golgi complex किसके अंदर पार्टिसिपेट करता है? Respiration in bacteria, formation of secretory vesicle, C है फैटी एसिड ब्रेकडाउन और डी है activation of the amino acid. तो यहां पर देखिए इस ऑप्शन को ध्यान से देख लेना, जो भी यहां पर इसका आंसर आएगा, गोल्गी कॉम्प्लेक्स किस में पार्टिसिपेट करता है। तो यहां पर देखिए रेस्पिरेशन इन बैक्टीरिया में कौन कर रहा था? मीजोसोम कर रहा था, हमने बताया था मीजोसोम कर रहा है। फॉर्मेशन ऑफ सेक्रेटरी वेसिकल बिल्कुल सही है, एग्जैक्ट ncert का पेज नंबर 134 पर वहां पर लिखा हुआ है कि जो गोल्गी कॉम्प्लेक्स होता है उसका मेनली काम क्या होता है, पैकेजिंग ऑफ मटेरियल, और फिर उसको सीक्रेट करता है, वो तो इंट्रासेलुलर टारगेट्स में या फिर बाहर उसको सीक्रेट कर देता है, किसकी फॉर्म में, वेसिकल की फॉर्म में। तो ये सेक्रेटरी वेसिकल कौन बनाता है आपका? गोल्गी कॉम्प्लेक्स बनाता है। आंसर आ जाएगा। फैटी एसिड ब्रेकडाउन वगैरह कौन करता है आपका? लाइसोसोम करता है। अमीनो एसिड को एक्टिवेशन करके प्रोटीन बनाने का काम इसका नहीं है। तो यहाँ पर हमारा क्या आ जाएगा, फॉर्मेशन ऑफ सेक्रेटरी वेसिकल हमारा आ जाएगा। तो आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन बी बनेगा। उसके अकॉर्डिंग ncert का पेज नंबर 134, ये याद रख लेना ऑप्शन। ओके चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ है 2018 का क्वेश्चन है, which of the following is true for nucleolus, यानी हमें बताना है कि जो न्यूक्लियोलस है उसके अकॉर्डिंग कौन सी स्टेटमेंट बिल्कुल ट्रू है।
Okay, it takes part in the spindle formation, it is a membrane bound structure, large nucleoli are present in dividing cell, या फिर it is a site for active ribosomal RNA synthesis. तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो ये आपका स्पिंडल फॉर्मेशन में न्यूक्लियोलस कोई हेल्प नहीं करता है, मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर ये नहीं होता, ये नॉन मेम्ब्रेनस होता है। ये भी ncert का पेज नंबर 138 पर लिखा हुआ है, जो न्यूक्लियस के अंदर कुछ स्ट्रक्चर होते हैं। Large nucleoli are present in dividing cells ही नहीं, वहां पर ऐसा कुछ भी नहीं होता, जब डिवाइड कर रहा होता है तो ये सब कुछ ब्रेक डाउन हो जाता है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन वगैरह डिसअपीयर हो जाते हैं। वो चीज़ हमने सेल साइकिल सेल डिवीजन में पढ़ते हैं। It is a site for active ribosomal RNA synthesis, as it is mention है, एज इट इज मेंशन है ncert का पेज नंबर 138 पर। तो आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन डी बन जाएगा। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ के बारे में, काफी interesting but out of NCERT है। Okay, select the incorrect match, हमें इनकरेक्ट बताना है बट आउट ऑफ ncert मैं पहले से बता देता हूं, मुझे बताने में कोई तकलीफ नहीं है। ओके, अब बात करते हैं सबसे पहले सब मेटासेंट्रिक एल शेप्ड है। सब मेटासेंट्रिक क्या होता है, एल शेप्ड बोला है। एलोसोम बोला है कि सेक्स क्रोमोसोम को बोलते हैं, लैम्ब्रस क्रोमोसोम बोला है डिप्लोटिन बाइवेलेंट, और पॉलीटीन क्रोमोसोम बोला है oocyte of the amphibian. Okay भैया, सबसे पहले बात करते हैं सब मेटासेंट्रिक। सब मेटासेंट्रिक में हमने बात ही की थी कि वहां पे जो होता है वो जो आपका प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्टर जिसको सेंट्रोसोम बोलते हैं वो आपका सेंटर से थोड़ा सा अवे होता है, जहां पर एक आपकी शॉर्ट आर्म बनती है और एक आपकी लॉन्ग आर्म बनती है, तो इसलिए इसको एल शेप भी बोला जाता है सब मेटासेंट्रिक को। क्लियर है? ओके, फिर हम बात करते हैं एलोसोम। एलोसोम होता है हमारा सेक्स क्रोमोसोम। ये तो हम जो है वो class 11th के अंदर जो है जो चैप्टर नंबर आपका 5 है प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस, वहां पर भी बहुत सारे पढ़ते हैं कि sex determination, human beings, chromosome, ये डिसऑर्डर वगैरह, वहां पर पढ़ते हैं कि ऑटोसोम क्या होते हैं। जो 22 क्रोमोसोम होते हैं वो तो ऑटोसोम होते हैं जो 46 में से, और जो लास्ट वाला एक्स वाई या फिर एक्स एक्स जो होता है जिसको सेक्स क्रोमोसोम बोलते हैं, इसको और क्या बोला जाता है, एलोसोम भी बोला जाता है। तो ये तो दो हो गए सही। नेक्स्ट हम बात करें लैम्ब्रस क्रोमोसोम। अब लैम्ब्रस क्रोमोसोम यहाँ पे लिखा हुआ है, ये आपका जो है इसमें बोला गया कि ये डिप्लोटिन बाइवेलेंट होता है, ये बिल्कुल सही है। अब ये जो आपका होता है ये कहाँ पर मिलता है, ये जो आपका इमेच्योर एग्स होते हैं आपके जैसे एम्फीबियन oocyte वगैरह हो गए, ये यहाँ पर मिलता है। और ये कब बनता है, जब डिप्लोटिन स्टेज होती है तो उस टाइम पे ये क्रोमोसोम बनते हैं, तो इसीलिए इसको डिप्लोटिन बाइवेलेंट बोलते हैं, लैम्ब्रस क्रोमोसोम इनको बोला जाता है, ये बिल्कुल सही है। अब ये देखो oocyte ऑफ एम्फीबियन है, ये तो लैम्ब्रस क्रोमोसोम अभी बताया था ना आपने कि यहाँ पर क्या होता है, जो आपके oocyte ऑफ एम्फीबियन है वहां पर ये स्ट्रक्चर बनते हैं, जो इमेच्योर एग होते हैं ना वहां पर, वहां पर कौन से बनते हैं, लैम्ब्रस बनते हैं। बट ये नहीं है पॉलीटाइप, जो आपका पॉली टीन क्रोमोसोम है ये oocyte ऑफ एम्फीबियन में यही मिलता है, वो इसमें मिलता है। तो फिर पॉलीटीन क्रोमोसोम क्या होते हैं, पॉलीटीन क्रोमोसोम आपके जाइंट क्रोमोसोम होते हैं, काफी बड़े क्रोमोसोम होते हैं, और ये जो आपके टू विंग्ड फ्लाइज वगैरह होती है उनमें मिलते हैं। इसके अलावा ये सलाइवरी ग्लैंड होते हैं जो इंसेक्ट के, वहां पर कुछ इनका फंक्शन वगैरह होता है। तो ये यहाँ पर गलत है अकॉर्डिंग टू ncert. शायद यही वो लास्ट क्वेश्चन है, नहीं इसके अलावा 2018 में शायद ये ऐसे क्वेश्चन है जो पूछे गए हैं, बट अगर हमें मेन जो कंपोनेंट देखेंगे लास्ट थ्री फोर ईयर्स के अंदर तो आउट ऑफ ncert क्वेश्चन हमें देखने को नहीं मिलेगा, ncert से ही देखने को मिलेंगे। तो इसमें थोड़ा सा जो है वो आपको हड़बड़ाना नहीं है, बट फिर भी हमें ऑप्शन वगैरह और क्वेश्चन वगैरह देख लेने, क्या पता ऑप्शन से क्वेश्चन बना दिया जाए।
Which one of the following event does not occur in the rough endoplasmic reticulum? कौन सा ऐसा जो चीज है जो रफ एंडोप्लाज्मिक के अंदर नहीं होती है? Okay, cleavage of single peptide, protein glycolysis, protein folding या फिर फॉस्फोलिपिड सिंथेसिस। अब इसको देखकर कह देंगे ये ncert में मेंशन नहीं है, but according to NCERT page number 133 जो लिपिड वगैरह कहीं पे भी आ जाए तो वो काम किसका होता है? वो तो एसईआर का होता है, आरईआर का तो बिल्कुल भी नहीं होता है। प्रोटीन से जितना होता है, cleavage of single bond peptide यानी प्रोटीन है, प्रोटीन का ग्लाइकोलाइसेशन, ग्लाइकोसाइलेशन आपका हो सकता है, बट प्रोटीन फोल्डिंग, बट यहाँ पर जो फोस्फोलिपिड है उसका तो कहीं से कहीं तक ये रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का कोई रोल नहीं है लिपिड के अंदर, वो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक का है। तो आंसर क्या आ जाएगा? Phospholipid synthesis. क्लियर हो गया, तो ये हमारा आंसर बन जाएगा। क्लियर है? ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन्थ के बारे में। अब आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर सेवन्थ में। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ में पूछा गया many ribosome may associate with a single mRNA to form a multiple copies of a polypeptide simultaneously, such string of the ribosome are termed as they. तो ये ncert का पेज नंबर 129 पे एज इट इज है, जहां पर हमने इंक्लूजन बॉडी वाला क्वेश्चन करवाया था, जहां पे लिखा है कि इंक्लूजन बॉडी, उसके बिल्कुल ऊपर वाले पैराग्राफ में ये चीज मेंशन है। इससे कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं, बट ये पॉलीसोम वाला हम कहाँ पे करते हैं? ये करते हैं मोलिकुलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस, जहाँ पे ट्रांसलेशन पढ़ते हैं, प्रोटीन सिंथेसिस पढ़ते हैं class 12th Biology के अंदर, मोलिकुलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस, वहां पर ये पॉलीसोम फिर आता है। तो ये जो आपका मेनी राइबोसोम अटैच हो जाते हैं एमआरएनए पे, तो वो क्या बनाते हैं? वो बनाते हैं पॉलीसोम। क्या बनाते हैं? पॉलीसोम बनाती है। ये यहाँ पर भी इस चैप्टर का पेज नंबर 129 है, वहां पर भी लिखा हुआ है। इसके अलावा जो मोलिकुलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस वाला जो चैप्टर है जहाँ पे ट्रांसलेशन पढ़ते हैं हम, वहां पर भी ये चीज मेंशन है। तो दो दो जगह मेंशन है, तो, तो आप आपका आंसर आना ही आना चाहिए, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम आ जाते हैं neet 2019 में। अब neet 2019 में बोला गया which of the following statement is not correct, यानी हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी है इनमें से। Okay, the hydrolytic enzyme of lysosome are active under acidic pH, lysosome are membrane bound structure, lysosome are formed by the process of packaging in the endoplasmic reticulum and lysosome have numerous hydrolytic enzyme. तो यहाँ पर ये जो लाइसोसोम वाला पूरा जो सेक्शन है वो ncert का पेज नंबर 134 पर मेंशन है। तो उस ncert में ये साफ साफ लिखा हुआ है कि हाइड्रोलाइटिक एंजाइम ऑफ लाइसोसोम जो होते हैं वो एसिडिक पीएच पर एक्टिव होते हैं। ये भी लिखा हुआ है कि लाइसोसोम जो होते हैं वो मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर होते हैं, ये भी लिखा हुआ है। Lysosome are formed by the process of, ये नहीं भाई, वहां पर साफ साफ लिखा हुआ है इसी पैराग्राफ में लाइसोसोम वाले में कि क्या लिखा हुआ है कि lysosome are formed by the packaging in the Golgi apparatus. जो गोल्गी अपरेचस होता है उसकी पैकेजिंग करके आपका लाइसोसोम बनता है, नोट है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो ये जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम लिख दिया, ये इन्होंने क्या कर दिया, गलत कर दिया। और हमसे पूछा भी क्या था, इनकरेक्ट पूछा था, तो इनकरेक्ट ऑप्शन सी आ जाएगा। वापिस वही है लाइसोसोम है न्यूमरस हाइड्रोलाइटिक एंजाइम, तो यहीं पे तो बोला है हाइड्रोलाइटिक एंजाइम, तो आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन सी बन जाएगा। क्लियर हो गया, क्योंकि इनकरेक्ट पूछा था वो ये हो गया according to NCERT page number 134। Okay, next हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 9। अब ये वाला जो है वो ncert में मेंशन नहीं है। The shorter and longer arm of sub metacentric, अभी बात की थी ना एल शेप्ड, देखो सब मेटासेंट्रिक में ये वाली चीजें क्रोमोसोम से रिलेटेड बहुत सारी चीजें जो आउट ऑफ ncert भी इन्होंने दी है।
ओके, अब इन्होंने बोला कि जो शॉर्ट आर्म होता है उसको क्या बोलते हैं, जो लॉन्ग आर्म होता है उसको क्या बोलते हैं, पी क्यू, फिर क्यू पी या फिर एम एन या फिर एस एल। तो देखो जो शॉर्ट आर्म होता है उसको कई स्टूडेंट लगा के आए थे एस मतलब शॉर्ट, एल मतलब लॉन्ग, तो एस एल बोलते होंगे, नहीं, यहाँ पर इसको बोलते हैं पी एंड क्यू। पी का मतलब होता है पेटाइट, और ये आपका पता है कि यहाँ पर Biology में जो आपकी मेनली लैंग्वेज चलती है वो ग्रीक लैंग्वेज चलती है, और उसका मतलब क्या होता है शॉर्ट, शॉर्ट। तो पी आर्म और क्यू आर्म यहाँ पर आंसर आएगा। शॉर्ट आर्म को क्या बोलते हैं पी आर्म, और लॉन्ग को क्या बोलते हैं क्यू आर्म बोलते हैं। तो आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन ए बन जाएगा। क्लियर हो गया। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन के बारे में। अब शायद आप आउट ऑफ ncert क्वेश्चन देखने को ना मिले, हो सकता है, अभी आप बात करेंगे। Okay, which of the following pair of organelle does not contain DNA, ऐसा कौन सा ऑर्गेनेल है जहां पर डीएनए नहीं मिलता? क्लोरोप्लास्ट, लाइसोसोम, न्यूक्लियर एनवेलप और हमारा माइटोकॉन्ड्रिया। यहाँ पर सॉरी क्लोरोप्लास्ट और वैक्यूलर, लाइसोसोम और vacuolar, nuclear envelope, mitochondria, mitochondria lysosome है। अब एक चीज देखो, ncert का पेज नंबर 135 ये कहता है, और इससे रिलेटेड हमने क्वेश्चन भी किया था कि माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर खुद का अपना डीएनए होता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया वाला नहीं होगा। क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट के अंदर भी होता है, और हमसे पूछा डज नॉट कंटेन डीएनए, यानी जिसके पास में डीएनए नहीं होता खुद का, तो लाइसोसोम और वैक्यूल के पास में खुद का डीएनए नहीं होता है, तो आंसर बन जाएगा ऑप्शन बी। क्लियर हो गया। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 11 बोला गया the concept of omni cellula e cellula regarding cell division was first proposed by, यानी जो ये ओमनी सेलुला ई सेलुला वाला कंसेप्ट है ये किसने दिया था? थियोडर सेक्वान ने, स्केल्डियन ने, एरिस्टोटल या फिर रूडोल्फ विर्चो। तो सेक्वान और स्केल्डियन ने तो ये तो बताया था कि हाँ भैया जो जितने भी कंपोनेंट होते हैं वो सेल से मिलकर बनते हैं, बट जब इनसे ये पूछा गया कि जो सेल होता है वो कहाँ से बनता है, वो कैसे बनता है, तो उसका आंसर नहीं दे पाए थे। तब इसका आंसर जो दिया था वो दिया था रूडोल्फ विर्चो ने। किन्होंने दिया था? रूडोल्फ विर्चो ने। कब दिया था? 1855 के अंदर। इन्होंने बोला था ओमनी सेलुला ई सेलुला, मतलब जो न्यू सेल्स है वो प्री, प्री एग्जिस्टिंग सेल, जो पहले से सेल है उन्हीं से नए सेल बनते हैं। बहुत अलग सी बात बोल दी थी इन्होंने, तो इसलिए इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ के बारे में। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में हमसे क्या बोला गया, अब हमारा स्टार्ट होता है neet 2019 में जो उड़ीसा स्टेट के लिए अलग से एग्जाम होता। कई बच्चों का कमेंट आता है कि हर क्या ऐसे अलग अलग स्टेट के एग्जाम होते हैं, ऐसा नहीं है, एक ही एग्जाम होते हैं। कई बार कुछ ऐसी परिस्थितियां हो जाती है कि किसी स्टेट में कुछ अगर हो गया होगा तो उसके लिए अलग से एग्जाम लिया जाता है, तो इसी टाइप से यहाँ पर उसी, इसीलिए ये अलग से एग्जाम लिया गया था बस एक स्टेट के लिए, जैसे कर्नाटका लिए तो 2013 में लिया गया था उस टाइप से। ओके, क्वेश्चन नंबर 12 है, which of the following cell organelle is present in the highest number in secretory cell. आगे ना क्वेश्चन देखो, विच ऑफ द फॉलोइंग कौन सा ऐसा सेल ऑर्गेनल है जो प्रेजेंट होगा जहां पे highest number in secretory cells है, जो सिक्रेटरी सेल्स है वो सबसे ज्यादा अगर पर, वहां पर हैं तो वहां पर कौन सा सेल ऑर्गेनल प्रेजेंट होगा? Mitochondria, Golgi complex, endoplasmic reticulum और आपका लाइसोसोम। तो इसी टाइप का हमने क्वेश्चन किया था जहां पे मैंने आपको बताया था कि इसका ऑप्शन याद रखना, वहां पे बोल गया था कि जो आपका गोल्गी अपरेटस होता है वो सेक्रेटरी वेसिकल को रिलीज करवाता है।
तो जो आपका गोल्गी कॉम्प्लेक्स होता है वो किसमें पार्टिसिपेट करता है, जो आपका पैकेजिंग वगैरह होता है मटेरियल, और किस फॉर्म में पैक करता है, जो वेसिकल होती है उसकी फॉर्म में आपका जो होता है वो पैक करता है, और जो सीक्रेटेड करता है देता है आउटसाइड द सेल. तो इसका मतलब क्या हो गया, जो आपके सेक्रेटरी वेसिकल्स वगैरह होते हैं वहां पर जो मेनली जो ऑर्गेनल होगा वो कौन सा होगा, गोल्गी कॉम्प्लेक्स होगा। किसके अकॉर्डिंग, ncert का पेज नंबर 134 के अकॉर्डिंग। क्लियर हो गया, ओके। चलिए अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 13 है, non membranous nucleoplasmic structure in the nucleus are the site of active synthesis of. यहां पर हमसे पूछा गया कि नॉन मेम्ब्रेनस न्यूक्लियोप्लाज्मिक स्ट्रक्चर बताना है न्यूक्लियस के अंदर, और ये साइट है किसके लिए, एक्टिव सिंथेसिस। किस क्या एक्टिव सिंथेसिस करता है ये हमसे पूछा गया है। प्रोटीन सिंथेसिस करता है, एमआरएनए करता है, आरआरएनए करता है, या फिर टीआरएनए करता है। तो नॉन मेम्ब्रेनस न्यूक्लियोप्लाज्मिक का मतलब हो गया न्यूक्लियस के अंदर। तो ये चीज कहां पर मेंशन है, ncert के पेज नंबर 138 न्यूक्लियस वाले सेक्शन में। और ये जो नॉन नॉन आपका मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर होता है वो कौन सा होता है, न्यूक्लियोलस होता है। अब न्यूक्लियोलस की बात कर रहा है, इससे रिलेटेड हमने बात की थी ना पहले कि active ribosomal rRNA, active ribosomal rRNA, तो राइबोसोमल का क्या आ जाए, आर, आर आर एन ए, ribosomal का शॉर्ट फॉर्म क्या हो गया, आर। तो ये हमारा क्या हो गया, आर आर एन ए हो गया। तो आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन सी बन जाएगा according to NCERT page number 138। Okay, next हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 14 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 14 में क्या बोला गया है, यहाँ पे बोला गया है which of the following nucleic acid is present in organism having 70S ribosome only. यहाँ पे ऐसा बोला गया कि कौन सा ऐसा न्यूक्लिक एसिड जो होता है वो प्रेजेंट होता है जहां पर केवल 70S ribosome है। अब ये 70S ribosome जो है वो पेज नंबर कहां पर बताया गया, 136 पे बताया गया, सॉरी वन थर्टी, वन ट्वेंटी नाइन पे बताया गया। 129 पे जो राइबोसोम वाला स्ट्रक्चर है वहां पर बताया गया, और 138 पर भी बताया गया जहां पे राइबोसोम का स्ट्रक्चर होता है। तो ये जो आपका प्रोकैरियोटिक के अंदर मिलता है आपका 70S और यूकैरियोटिक के अंदर मिलता है 80S। ये तो कई बार बता दिया इसी चैप्टर के अंदर। तो यहाँ पर हमसे 70S के वाले की मतलब हो गया ये आपका प्रोकैरियोटिक की बात कर रहा है। ओके भैया, single strand DNA with protein coat, double strand DNA with naked DNA, double strand enclosed in nuclear membrane, double strand circular DNA with the histone protein. अब इसका दो तीन जगह आंसर है। इसका मेन आंसर जो है वो आपको यहीं पर भी मिल जाएगा, जो ncert का पेज नंबर है 128, वहां पर ये बोला गया है कि यहाँ पर क्या होता है आपका जो सिंगल जो आपका डीएनए प्रेजेंट होता है, इसके अलावा जो आपका डीएनए प्रेजेंट होता है वहां पर कोई भी प्रोटीन कोट या न्यूक्लियर एनवेलप नहीं होती है। जो प्रोकैरियोटिक है वहां पे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बिल्कुल भी नहीं होती है, ये तो आपको पता है। हिस्टोन प्रोटीन नहीं होती है, हिस्टोन प्रोटीन दो जगह दिया हुआ है। जो आपका packaging of the DNA helix है, जो पैकेजिंग ऑफ डीएनए हेलिक्स है class 12th के अंदर, कहाँ पे class 12th के अंदर जो मोलिकुलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस, वहाँ पे पैकेजिंग ऑफ डीएनए वहाँ पे लिखा हुआ है कि हिस्टोन प्रोटीन केवल यूकैरियोटिक में होती है पैकेजिंग के लिए, आपका यहाँ पर नहीं होती है। Okay, single strand DNA with protein coat जो सिंगल स्ट्रैंड नहीं होता, ये कहाँ पर मेंशन है ncert के पेज नंबर 128।
Double stranded circular naked DNA होगा। तो आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन बी बन जाएगा। अलग अलग चैप्टर से उठा के इस क्वेश्चन को यहाँ पे डाला गया है, मतलब दो ही चैप्टर है, एक मेनली आपका molecular basis of inheritance class twelfth वाला और एक यहाँ से। तो आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन बी बन जाएगा। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 15 के बारे में कि 15 में बोला गया मैच द कॉलम क्वेश्चन आ गया भैया, मैच द कॉलम क्वेश्चन हमें दिया गया है। ओके, देख लेते हैं। Golgi apparatus, lysosome, vacuole, ribosome, protein synthesis, trap the waste and excretory formation of glycoprotein. Okay, सबसे पहले बात करते हैं गोल्गी कॉम्प्लेक्स। कितनी बार कर चुके हैं, 134 नंबर पेज पर दिया हुआ है। यहाँ पर क्या आता है, यह आपका ग्लाइकोप्रोटीन एंड ग्लाइकोलिपिड बनाता है, 134 पर मेंशन है, बिल्कुल सही है। तो फर्स्ट थर्ड के साथ चला गया। लाइसोसोम, लाइसोसोम आपका साफ साफ दिया हुआ है, 134 पेज पे ही दिया हुआ है कि लाइसोसोम के अंदर आपका हाइड्रोलाइटिक एंजाइम वगैरह होते हैं और ये आपका बायोमोलिक्यूल जैसे आपका कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन वगैरह होता है उसके डाइजेशन में हेल्प करता है, उसी पैराग्राफ में लिखा गया है। ओके, वैक्यूल सेम ncert का पेज नंबर 134 पे लिखा गया कि ये जो आपका वेस्ट और एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट वगैरह होते हैं वो यहाँ पर ट्रैप किए जाते हैं। राइबोसोम, राइबोसोम आपका क्या करता है, प्रोटीन सिंथेसिस करता है। ये आपका मोलिकुलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस वाला चैप्टर है। और पेज नंबर 129 में जो हमने बात की थी कि एमआरएनए के साथ में बढ़ के पॉलीसोम बनाता है, वहाँ पे प्रोटीन सिंथेसिस करता है, ये चीज़ वहाँ पर भी मेंशन है। तो ए जो है वो थर्ड के साथ हमारा यहाँ पर जा रहा है, यहाँ पर जा रहा है। ओके, सेकंड हमारा फोर्थ के साथ केवल यहाँ पे जा रहा है, थर्ड हमारा सेकंड के साथ, फोर्थ हमारा फर्स्ट के साथ, हमारा आंसर क्या बन गया, ऑप्शन सी बन गया। क्लियर हो गया। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 के बारे में। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 में आ चुके हैं। अब हमारा स्टार्ट होता है neet 2020, neet 2020, 2021 और 2022 में आपको ध्यान देना है कि क्या कोई ऐसा क्वेश्चन है जो आउट ऑफ ncert आया है या केवल ncert से आ रहा है और आपका मेन फोकस ncert पे होना चाहिए। ये चीज अब आपको यहाँ पे ध्यान देनी है। Okay, which of the following statement about inclusion body is the incorrect. यहाँ पे बोला गया कि कौन सी statement about the inclusion body incorrect है। इंक्लूजन बॉडी वाला पूरा पैराग्राफ 129 पेज नंबर पे दिया हुआ है। They are not bound in many membrane, they are involved in the ingestion of food particle, they lie free in the cytoplasm, they represent the reserve food material in the cytoplasm. Okay, सबसे पहले they are not by any membrane बिल्कुल सही है, एज इट इज बिल्कुल सही है। Okay, they lie free in the cytoplasm ये भी ncert में लिखा हुआ है। They represent the reserve food material ये भी लिखा हुआ है, जैसे हमने बात की थी ग्लाइकोजन ग्रेन्यूल्स, फॉस्फोजन ग्रेन्यूल्स उस टाइप से। बट यहाँ पर ये जो these are involve in the egestion of the food particle ये कहीं से कहीं तक मेंशन नहीं है, तो इसलिए ये कहीं से कहीं तक इसका रोल नहीं है। तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन बी आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 17 के बारे में। Which is the important site of formation of glycoprotein and glycolipid in the eukaryotic cell? Endoplasmic peroxisome, Golgi body, lysosome. NCERT का पेज नंबर 134 लास्ट पैराग्राफ ग्लाइकोप्रोटीन ग्लाइकोलिपिड आपको पता ही होना चाहिए, गोल्गी बॉडीज आंसर आ जाएगा, इतनी बार डिस्कस कर चुके हैं यहाँ पर। ओके, नेक्स्ट हमारा देखते हैं neet 2020 फेज 2 के लिए। ओके भैया, neet 2020 फेज 2 में the size of pleuropneumonia like organism PPLO, बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप डायग्राम पर भी ध्यान दिया करें। बहुत से स्टूडेंट जो होते हैं वो डायग्राम और उसके नीचे जो लिखा होता है वो स्किप कर देते हैं। अब इसी टाइप का neet 2014 में जब एग्जाम हुआ था, 13 में शायद, तो वहां पर हमने एक डायग्राम देखा था यूकैरियोटिक और वहां पर वो माइटोकॉन्ड्रिया करके और ए दिया हुआ था। तो इसी टाइप के सेम उसी पेज नंबर पे उसी डायग्राम के पास में साइड के अंदर ये लिखा हुआ है पीपीएलओ, और पीपीएलओ का साइज दिया हुआ है एज इट इज, वहां पर पीपीएलओ का साइज दिया हुआ है। कौन सा पेज है? पेज नंबर 128 है, फिगर 8.2। क्लियर है? तो वहां पर जो हमारा पीपीएलओ का साइज दिया हुआ है दैट इज द 0.1 माइक्रोमीटर दिया हुआ है। तो आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन सी बन जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 के बारे में। 19 हमारा आ गया inclusion body of blue green purple and green photosynthetic bacteria. Inclusion body वाला पैराग्राफ कितनी बार कर चुकी हैं। ncert का पेज नंबर कौन सा होना चाहिए आपको याद भी होना जाना चाहिए, 129 पर दिया हुआ इंक्लूजन बॉडी वाला। वहां पर यह चीज साफ साफ मेंशन है कि जो गैस वैक्यूल होता है, gas vacuole as inclusion body in some blue green purple and green photosynthetic bacteria are present, तो वो लिखा हुआ है साफ साफ। तो वो gas vacuole, centriole, microtubule, contractile vacuole, तो वो गैस वैक्यूल आएगा। सेंट्रियोल और माइक्रोट्यूबुल तो कहीं से कहीं तक आएगा। गैस वैक्यूल वहां पर साफ साफ ncert में मेंशन है पेज नंबर 129 पर। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 20 के बारे में। The biosynthesis of ribosomal RNA occur in, biosynthetic of ribosomal RNA, active ribosomal, active rRNA कितनी बार आ चुका है? ये न्यूक्लियोलस के अंदर होता है। Golgi apparatus, microbody, nucleolus, ribosome. NCERT का पेज नंबर कौन सा है? 138 है, जहां पे न्यूक्लियस के बारे में बात की गई है, बिल्कुल लास्ट वाला पैराग्राफ है। तो आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन सी बन जाएगा। क्लियर हो गया? ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 21 के बारे में, मैच द फॉलोइंग। ओके, फिर वापस एक मैच द फॉलोइंग हमारे सामने क्वेश्चन आ गया है। S C R, R E R, Golgi complex, centriole. अब आपको पता है S C R, R E R कहाँ पे दिया है? 133 पे दिया हुआ है। ये लास्ट में 133 से स्टार्ट हो जाता है जो 134 तक जाता है, और सेंट्रियोल वाला जो है वो 138 पर दिया हुआ है, ये तो पता ही है। ओके, पहले बात करते हैं एस सी आर के बारे में। ये क्या करता है? लिपिड सिंथेसिस करता है, हमें पता ही है। आर ई आर प्रोटीन सिंथेसिस करता है, ये भी हमें पता है। गोल्गी कॉम्प्लेक्स ग्लाइकोसाइलेशन करता है, जैसे ग्लाइकोप्रोटीन ग्लाइकोलिपिड बनाता है, बिल्कुल सही है। सेंट्रियोल स्पिंडल फॉर्मेशन करता है, जहां पे हमने माइक्रोट्यूब्यूल वाला जो क्वेश्चन था वहां पर भी बात की थी कि वहां पे स्पिंडल फॉर्मेशन बनते हैं, उस टाइप का क्वेश्चन हमने किया था। ओके, तो देख लेते हैं, ए हमारा सेकंड के साथ जाना चाहिए, ए सेकंड के साथ यहाँ नहीं जा रहा, यहाँ नहीं जा रहा, यहाँ नहीं जा रहा, और यहाँ पे जा रहा है, केवल एक में ही है। सेकंड हमारा फर्स्ट के साथ, थर्ड हमारा थर्ड के साथ, फोर्थ हमारा फोर्थ के साथ, तो हमारा आंसर बन गया ऑप्शन डी। नेक्स्ट हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 22 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 22 है हमारा 2021 का। ओके, अब हमारा क्वेश्चन जो है वो 2021 का स्टार्ट हो जाते हैं। तो यहां पर बोला गया है, देखिए, when the centromere is situated in the middle of the two equal arm of the chromosome, the chromosome is referred to as। कहां पर मेंशन है ये? ncert का पेज नंबर 139 विद द डायग्राम, विद द डायग्राम। और मैंने आपको बताया था metacentric, sub metacentric, telocentric, acrocentric के बारे में, तो वहां पर बिल्कुल अगर इक्वल आर्म है तो वो आपका मेटासेंट्रिक बनता है, एक शॉर्ट और एक लॉन्ग है तो सब मेटासेंट्रिक बनता है, ये चीज हमने बता दी थी। तो आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन ए बन जाएगा। क्लियर हो गया? ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 23 के बारे में। ओके भैया, क्वेश्चन नंबर 23 है, The organelle that are include in the endomembrane system. Endomembrane system के अंदर इनमें से कौन से ऑर्गेनल इंक्लूड होते हैं? ncert का पेज नंबर 133 फर्स्ट पैराग्राफ, यानी एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम के बारे में ये बात कर रहा है। Endoplasmic reticulum, mitochondria, ribosome, lysosome. Endoplasmic reticulum, Golgi complex, lysosome, vacuole. Golgi complex, mitochondria, ribosome and lysosome. Golgi complex, endoplasmic reticulum, mitochondria and lysosome. तो वहां पर साफ साफ चारों के चारों नाम लिखे हुए हैं, माइटोकॉन्ड्रिया कहीं से कहीं तक नहीं है। तो endoplasmic reticulum, Golgi complex, lysosome और वैक्यूल, ये चार, ये राइबोसोम भी इसका कोई पार्ट नहीं है, ये भी आपको याद रखना है। तो यही चार इसके पार्ट है। तो आंसर आ जाएगा option B according to NCERT page number 133 as it is. Okay, अब हम वापस आ गए हैं, मैच द कॉलम में आ गए हैं। तो मैच द कॉलम में आपको यहाँ पे करवा देता हूँ, फिर एबीसी आप याद रख लेना। ओके, मेन हमारा ये याद होना चाहिए, Crista, thylakoid, centromere and cisternae. Crista mitochondria के अंदर आता है, पेज नंबर 134 आपको पता ही है, सॉरी 135 आपको पता ही है। उसके बाद में थाइलेकोइड आपका 136 पे आएगा, जहां पर हमारा पूरा क्लोरोप्लास्ट वाला जाता है। सेंट्रोमियर कहां पे आएगा? ये 139 पे आएगा। सिस्टर्नी कहां पे आएगा? जो गोल्गी कॉम्प्लेक्स का पेज नंबर 133 है वहां पर आएगा। ओके, बात करते हैं सबसे पहले क्रिस्टी। क्रिस्टी हम कई बार कर चुके हैं, इनफोल्डिंग ऑफ द माइटोकॉन्ड्रिया. A हमारा किसके साथ चला जाएगा? थर्ड के साथ चला जाएगा, याद रख लेना भैया। बी थाइलेकोइड, थाइलेकोइड हमने बात की थी डिस शेप सेक्स इन द किसके अंदर होते हैं? ये फ्लैटेंड होते हैं, डिस शेप है। Flattened membranous sacs in the stroma of plastid, ये हम बात कर चुके हैं, जिसके अंदर क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सेंट्रोमियर। सेंट्रोमियर क्या होता है आपका? Primary constriction in the chromosome, या प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन बोल लो या फिर सेंट्रोमियर बोल लो, एक ही बात है। ncert का पेज नंबर 139, जहाँ पे वो सारे क्रोमोसोम वगैरह दिए हुए हैं, सब मेटा मेटा और ये सारा उसी के ऊपर लिखा हुआ है ncert के अंदर। और सिस्टर्नी डिस शेप स्ट्रक्चर होता है गोल्गी कॉम्प्लेक्स। तो ए हमारा थर्ड के साथ, बी हमारा फोर्थ के साथ, सी हमारा फर्स्ट के साथ और डी हमारा सेकंड के साथ। मतलब ये एक बार थर्ड के साथ, फोर्थ के साथ, फिर 1 2 3 4 1 2, इस टाइप से हमारा आंसर आ जाएगा। तो अब देखते हैं 3 4 1 2 कहाँ पर है। तो 3 4 1 2 ये हमारा हो गया, मतलब ए हमारा जो है वो 3 के साथ जा रहा है, केवल एक ही ऑप्शन था, यहीं से हमारा आंसर बन रहा था। फिर, फिर भी हमारा आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन थर्ड बन जाएगा। क्लियर हो गया? ओके, नेक्स्ट हम किसके बारे में बात करेंगे? क्वेश्चन नंबर 25 के बारे में बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर 25 आएगा ना? ओके भैया, ओके। NEET 2022। अब यहाँ पर बहुत ही इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन बनाए, बहुत ही इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन बनाए। इन्होंने बोला है given below are the two statement. अब यहाँ पर इन्होंने कईयों ने बोल दिया था कि ये चीज़ तो मेंशन दी नहीं हुई है ncert में, और कईयों का दिमाग चला था, उन्होंने कहा था कि ncert में दी हुई है। ओके, स्टेटमेंट 1 और स्टेटमेंट 2 है, mycoplasma can pass through the less than 1 micrometer filtration, and statement 2 है mycoplasma are bacteria with the cell wall. Okay, अब देखो समझो, अब हमसे पूछा क्या जाएगा कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है कौन सी इनकरेक्ट है, वही सब कुछ पूछा जाएगा। ओके, अब देखो सबसे पहले अगर आप ncert का पेज नंबर 126 निकालते हो, जहाँ पे साइज शेप एंड स्ट्रक्चर के बारे में बात की हुई है, वहाँ पे बिल्कुल लास्ट वाली दो, दो चार लाइनें अगर आप पढ़ते हो तो वहाँ पे माइकोप्लाज्मा का दिया हुआ है। अब माइकोप्लाज्मा आपने ये भी पढ़ा था, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन वाला जो चैप्टर था जहाँ पे किंगडम मोनेरा था, उनके उसके बिल्कुल लास्ट में उसके बिल्कुल लास्ट में माइकोप्लाज्मा दिया था कि ये आपका सबसे स्मॉलेस्ट लिविंग सेल्स होता है, लिविंग ऑर्गेनिज्म होता है, और इसके अलावा ये विदाउट ऑक्सीजन सर्वाइव कर पाता है, पैथोजन होता है एनिमल एंड प्लांट्स के लिए। ये सारा पैराग्राफ वहाँ पे लिखा हुआ था।
देखो ना, अब यहाँ पर ये लिखा mycoplasma can pass through the less than one microfilter size में ये पास हो जाएगा, ये नहीं हो जाएगा। तो यहाँ पर तो साइज आएगा और ये साइज लिखा है ncert का पेज नंबर 126, माइकोप्लाज्मा में लिखा हुआ है कि इसकी जो लेंथ होती है वो zero point three, zero point three micrometer होती है। अब देखो माइक्रोमीटर होती है, अब आप सोचो अगर एक माइक्रोमीटर से छोटी इसकी लेंथ है, मतलब इससे हाफ से भी कम अगर इसकी लेंथ है तो वो इससे पार नहीं हो जाएगा। मान लो कि आपकी हाइट थ्री फीट है, ठीक है, और एक जो है उसकी हाइट जो है टेन, टेन फीट का एक कोई ज-, मतलब गेट है, कोई गेट है, ओके, तो उसमें से आप पास नहीं हो जाओगे, बिल्कुल आराम से हो जाओगे। आपकी लेंथ इतनी है, विड्थ उतनी है भी नहीं, तो आप उसमें से पास नहीं हो जाओगे, बिल्कुल हो जाओगे। तो यहाँ पर ये चीज़ मेंशन है कि इसका साइज 0.3 माइक्रोमीटर है और ये तो वन माइक्रोमीटर फिल्टर साइज से आराम से पास हो जाएगी, इसका हाफ से भी पास हो जाएगा। अगर किसी का हाइट थ्री फीट और फाइव फीट का गेट है तब भी वो पास हो जाएगा। तो ये बात हो गई यहाँ पे जीरो पॉइंट थ्री माइक्रोमीटर और वन माइक्रोमीटर से तो आराम से पास हो जाएगा, ये तो बिल्कुल सही होगी। ये साइज वहां पर दिया हुआ है वन ट्वेंटी सिक्स पे। माइकोप्लाज्मा और बैक्टीरिया विद सेल वॉल, ये चीज दो दो जगह मेंशन है। एक तो जो हमारा बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन वाला किंगडम मोनेरा का बिल्कुल लास्ट और प्रोटिस्टा के ऊपर वाले में दिया हुआ है, सेकंड यहां पर भी दिया हुआ है, जो पेज नंबर 128 है वहां पर भी ये चीज दी है कि mycoplasma are without cell wall, यहां पर कोई भी सेल वॉल नहीं होती है। तो ये सही हो गई, ये गलत हो गई। अब ऑप्शन देखते हैं। स्टेटमेंट वन इनकरेक्ट, ये गलत है। स्टेटमेंट दोनों करेक्ट, ये भी गलत है क्योंकि स्टेटमेंट दो इनकरेक्ट है। Statement one and statement two incorrect, ये भी गलत हो गया। Statement one is correct and statement two is incorrect, ये बिल्कुल सही हो गया। तो आंसर क्या बन गया, ऑप्शन डी बन गया, अकॉर्डिंग टू ncert बन गया। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 26 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 26 है, which of the following statement with respect to endoplasmic reticulum is incorrect. अब हमें इनकरेक्ट बतानी है यहाँ पर, इनमें से कौन सी इनकरेक्ट है। ओके भैया, S C R are the site of lipid synthesis according to NCERT page number 133 में ये बिल्कुल सही बनती है। R E R has ribosome attached to, ये भी बिल्कुल according to NCERT page number 133 बिल्कुल सही बनती है। S C R is devoid of ribosome according to NCERT page number 133 बिल्कुल सही है, तभी तो इसको स्मूथ बोलते हैं। In prokaryotic only R E R is present according to कौन सा पेज नंबर है आपका, जहां पर सेल ऑर्गेनल वगैरह की बात की गई है according to NCERT page number 126 जो आपका प्रोकैरियोटिक होता है इस टाइप के एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम वगैरह ऑर्गेनल प्रोकैरियोटिक के अंदर नहीं मिलते हैं। प्रोकैरियोटिक के अंदर ये वाले ऑर्गेनल नहीं मिलते हैं, वहां पे केवल एक नॉन मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर होता है जो राइबोसोम होता है वो आपका प्रोकैरियोटिक के अंदर मिलता है, बट आपका ये वाली चीजें यहाँ पर नहीं मिलती है। तो आपका इन्होंने बोला कि it prokaryotic only R E R, इसमें कोई भी नहीं होता, चाहे आर ई आर हो, चाहे एस ई आर हो, चाहे माइटोकॉन्ड्रिया हो, चाहे आपका क्लोरोप्लास्ट हो, ये सब कुछ यहाँ पे नहीं मिलता। तो आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन डी बन जाएगा। क्लियर हो गया, ओके। अब हम देख लेते हैं लास्ट क्वेश्चन। लास्ट क्वेश्चन हमारा मैच द कॉलम क्वेश्चन आ चुका है भैया। लास्ट क्वेश्चन है मैच द कॉलम क्वेश्चन है। ओके, तो यहाँ पर मैच द कॉलम दिया गया, मेटासेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक, सबमेटासेंट्रिक और टीलोसेंट्रिक। सारा का सारा ncert का पेज नंबर 139 विद डायग्राम मेंशन है। ncert में पेज नंबर 139 विद डायग्राम ये सारी चीजें मेंशन है। ओके, देखते हैं।
पहले देखते हैं मेटासेंट्रिक। मेटासेंट्रिक की बात करें तो दोनों की इक्वल आर्म होनी चाहिए। Centromere situated close to end forming extreme short and long नहीं आएगा। सेंट्रोमियर एट द टर्मिनल बिल्कुल नहीं। Centromere at the middle forming two equal arm बिल्कुल सही है, तो हमारा ए जो थर्ड के साथ चला जाएगा। Centromere slightly away from the middle forming one short and, ये तो हमारा सब मेटासेंट्रिक के जाएगा, ये यहाँ पर हो गया, दो तो कर दिए हमने। अब हमारा रह गया किसके साथ में, एक्रोसेंट्रिक के साथ में। एक्रोसेंट्रिक में क्या होता है, एक्रोसेंट्रिक के अंदर एक्रोसोम ये हमारा यहाँ पर होगा और टर्मिनल टी लो, टी से टर्मिनल टी से हमारा टी लो, तो सेंट्रोमियर एट द टर्मिनल हमारा ये चला जाएगा डी सेकंड के साथ। तो ए हमारा थर्ड के साथ कहाँ पे जा रहा है, यहाँ पे नहीं जा रहा, यहाँ पे भी नहीं जा रहा, यहाँ पे भी नहीं जा रहा, केवल एक में जा रहा है, यहीं से आ गया। बी हमारा किसके साथ में था, बी हमारा फर्स्ट के साथ में था, बी फर्स्ट के साथ में केवल एक में दिया तब भी आ रहा है। सी हमारा फोर्थ के साथ में जा रहा है भैया, सी फोर्थ के साथ में तो दो में कंफ्यूजन हो रही थी, और डी हमारा टू के साथ में जा रहा था, बट हमारा आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन बी आ जाएगा। तो ये इतने ही क्वेश्चन थे जो आए हुए थे, ये हमने डिस्कस करवा दिए। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।